सार्स का फुल फॉर्म क्या होती है? सार्स की फुल फॉर्म क्या होती है? तो सार्स आपका होता क्या है, सबसे पहले आपको बताना चाहिए, ये आपका विषाणु यानी वायरस होता है, ठीक है, एक प्रकार का वायरस होता है जिसकी फुल फॉर्म जो होती है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, इसकी फुल फॉर्म होती है। फिर से याद रखते हैं, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जो होती है सार्स की फुल फॉर्म आपकी होती है। क्वेश्चन नंबर दो है, ऋग्वेद में अघन्य वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? रिंग शब्द, ऋग्वेद में अघन्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो किसके लिए किया जाता है? गाय के लिए किया जाता है, क्योंकि गाय की पूजा हम करते हैं और ऋग्वेद आपके हिंदू धर्म से संबंधित है, तो गाय का वध नहीं किया जाता। क्वेश्चन नंबर तीन है, न्यूमिस्मेटिक्स किसका अध्ययन है? न्यूमिस्मेटिक्स जो है ये किसका अध्ययन होता है? न्यूमिस्मेटिक्स is study of, तो इसका किसका अध्ययन किया जाता है? सिक्कों और धातुओं का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? विक्रम संवत जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 57 ईस्वी पूर्व जो है विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करी थी? Who founded the Vikramshila university? तो राइट आंसर रहेगा धर्मपाल द्वारा जो है किसकी स्थापना करी गई थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर छह है, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? तो किसके समकालीन थे? बाबर के समकालीन थे। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? Largest fresh water lake in the world, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए सुपीरियर झील जो है ये सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। क्वेश्चन नंबर आठ है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी, ठीक है, अस्थायी यानी टेम्परेरी अध्यक्ष प्रेसिडेंट कौन थे? तो कौन थे? डॉक्टर सत्यानंद सिन्हा जो थे ये अस्थायी अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फ्लाइंग सिख के उपनाम से किसे जाना जाता है? फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? जी मिल्खा सिंह को नहीं, मिल्खा सिंह को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, रग्बी फुटबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? रग्बी फुटबॉल में what is the number of the players on each side in rugby football? तो संख्या कितनी होती है? पंद्रह संख्या होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? यहां पर स्थायी अध्यक्ष आपका परमानेंट प्रेसिडेंट ऑफ पूछा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान का विभाजन जो है माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम विभाजन कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? सूरत अधिवेशन में प्रथम विभाजन हुआ था कब? 1907 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया था? गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसने लिखा था? बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष होनी चाहिए। राक्षसी तांगड़ी या फिर तालीकोटा या फिर बन्नी हट्टी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो आप जानते हैं सिर्फ तालीकोटा युद्ध के, तो इस तालीकोटा युद्ध को बन्नी हट्टी युद्ध और राक्षसी तांगड़ी भी कहा जाता है, ठीक है, राक्षसी तांगड़ी भी कहा जाता है। और ये आपका तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? 1565 में हुआ था, ठीक है, 1565 में तालीकोटा का युद्ध हुआ था। राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहां दिया था? गौतम बुद्ध द्वारा पहला उपदेश कहां पर दिया गया था? सारनाथ में दिया गया था। और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुमताज महल का असली नाम क्या था? What is the real name of the Mumtaz Mahal? Mumtaz Mahal का असली नाम क्या था? बानो बेगम, ठीक है, अर्जुनुमंद, ठीक है, अजीब सा नाम है, अर्जुनुमंद बानो बेगम जो था ये मुमताज महल का असली नाम था। और मुमताज महल की मां का नाम क्या था? दीवानजी बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहां पर स्थित है? तो ये आपका कहां पर स्थित है? वाराणसी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी जिसे हम उपसौर कहते हैं किस दिन होता है? सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम यानी सबसे कम दूरी जिसे हम उपसौर कहते हैं ये कब होता है आपका? तो ये आपका 3 जनवरी को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी सूर्य से अपने अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो सबसे अधिक दूरी पर होती है 4 जुलाई को, ठीक है, 4 जुलाई को सबसे अधिक दूरी पर होती है पृथ्वी सूर्य से, और इसे क्या कहा जाता है? इसे अपसौर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? What is the best conductor of electricity? तो इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर जो होता है आपका चांदी होती है, पर प्रयोग नहीं किया जाता क्योंकि चांदी महंगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? डेसिबल का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? तो नेशनल गेम है इंडिया का फुटबॉल, माफ करें हॉकी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए आपको बताना है, दो देशों का नाम बताना है जिसका राष्ट्रीय खेल फुटबॉल है, और वैसे मान्यता संविधान द्वारा राष्ट्रीय खेल को मान्यता प्राप्त नहीं है भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामासूत्र के लेखक कौन है? कामासूत्र के लेखक कौन है? Who is the author of the Kamasutra? तो किसके द्वारा लिखी गई थी? वात्सायन द्वारा लिखी गई थी कामासूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे छोटी अंतस्रावी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी, ठीक है, बाह्य और अंतस्रावी ये दोनों में सबसे छोटी है कौन सी? पिट्यूटरी ग्रंथि, ठीक है, पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि जो है आपकी मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या है? तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या होती है? Functional unit of the nervous system. Nervous system की यूनिट क्या होती है? न्यूरॉन आपकी होती है। क्वेश्चन नंबर तीस है, पोलियो वैक्सीन की खोज किसने करी थी? Who discover the polio vaccine? Polio vaccine की खोज किसके द्वारा करी गई थी? जोनास सॉक, जोनास सॉक द्वारा करी गई थी, ठीक है, जोनास सॉक द्वारा पोलियो वैक्सीन की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालाजार रोग किसके कारण होता है? कालाजार रोग किसके कारण होता है? तो ये आपका प्रोटोजोआ द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला थी आपकी Devika Rani. Option number B right रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, डीएनए की द्विकुंडलीय संरचना मॉडल जिसे हम डबल हेलिक्स मॉडल कहते हैं को किसने प्रतिपादित किया था? डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वॉटसन एवं क्रिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल गैस किसका संयोजक होता है? जो जल गैस होता है ये किसका संयोजक होता है? CO और H2 का संयोजक होता है, ठीक है, CO और H2 का संयोजक होता है क्या? जल गैस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के साथ करी गई थी या किस देश के द्वारा करी गई थी? रूस के साथ करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? सी नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर अठतीस है, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? फिर से सुन ले, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? तो ये आपका उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है सारगैसो सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी संविधान कहा जाता है? किस संशोधन को मिनी संविधान कहा जाता है? तो आपका बत्तालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। बत्तालीसवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, इसे क्या कहा जाता है? मिनी संविधान भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाचीगम नेशनल पार्क कहां पर स्थित है? Dachigam national park is located, तो ये कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? महात्मा गांधी जो है ये दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे?
तो 1915 में लौटे थे। क्वेश्चन नंबर 42 है, गुरु शिखर किस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? गुरु शिखर किस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? Guru Shikhar is the highest peak on which range? तो ये किसकी सबसे ऊंची चोटी है? अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावणी किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? Lavani is a famous folk dance of which state? तो कहां का है? महाराष्ट्र का है। क्वेश्चन नंबर 44 है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर है ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो परम शून्य तापमान होता है 200 माइनस दो सौ डिग्री क्या होता है सेल्सियस आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं का राजा किसे कहा जाता है? धातुओं का राजा किसे कहा जाता है? किंग ऑफ मेटल्स कहा जाता है सोने को। धातुओं का राजा सोने को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्र धातु होता है? जो ब्रॉन्ज होती है यानी पीतल होता है, ये किसका मिश्र धातु होता है? तांबा और जस्ता का मिश्र धातु होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहां पर स्थित है? Where is the Vivekananda rock memorial located? तो आपका कहां पर स्थित है? कन्याकुमारी तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान का प्रसिद्ध खेरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? धान का प्रसिद्ध खेरा रोग जो है किसकी कमी कारण के होता है? ये आपका जस्ते की कमी के कारण होता है, ठीक है, जस्ता की कमी के कारण धान में खेरा रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 50 है, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? माफ करो, फाइकोलॉजी में, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो शैवालों का अध्ययन जो है क्या कहा जाता है? शैवालों के अध्ययन या फंगी के अध्ययन, माफ करें, शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 51 है, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया था? लॉर्ड हार्डिंग द्वारा बंगाल विभाजन जो कि 1905 में हुआ था, इसे कब रद्द किया गया था? 1911 में रद्द किया गया था। 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था और इसे रद्द किया था लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक या फिर स्थापना किसने करी थी? ए ओ ह्यूम ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई किस प्रसिद्ध, मुंबई किस द्वीप पर बसा हुआ है? मुंबई जो है ये किस द्वीप पर बसा हुआ है? तो मुंबई आपका सॉल्ट सेट द्वीप पर बसा हुआ है, ठीक है, सॉल्ट सेट द्वीप पर जो है आपका मुंबई बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाम का तारा या भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? शाम का तारा, इवनिंग स्टार या फिर मॉर्निंग स्टार किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज आवृत्ति वाली ध्वनि को क्या कहा जाता है? 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज की ध्वनि जो होती है उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें ऑडिबल ध्वनि या फिर श्रव्य तरंगे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया था? प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने ज्ञात करा था? रोमर ने ज्ञात करा था। क्वेश्चन नंबर 57 है, भारत के प्रमुख समाज सुधारक राजा राममोहन राय की समाधि कहां पर स्थित है? राजा राममोहन राय की समाधि कहां पर स्थित है?
तो ये आपकी ब्रिस्टल ब्रिटेन में स्थित है, ठीक है, ब्रिस्टल ब्रिटेन में राजा राममोहन राय की समाधि स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? संविधान सभा की प्रारूप समिति के समक्ष है प्रस्तावना का प्रस्ताव जो है किसने रखा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई है? भारत में सरकार की जो संसदीय प्रणाली होती है इसे किस देश से ग्रहण किया गया है? तो इसे जो है ब्रिटेन संविधान से क्या किया गया है, ग्रहण किया गया है। क्वेश्चन नंबर साठ है, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? स्ट्रोम्बोली, स्ट्रोम्बली ज्वालामुखी को कहा जाता है, ठीक है, स्ट्रोम्बली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। एक प्रकार का ये ज्वालामुखी, ठीक है, सक्रिय ज्वालामुखी है, स्ट्रोम्बलू, स्ट्रोम्बली, ठीक है, स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सरोद से आपके संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? हॉटेस्ट प्लेनेट आपका पूछा हुआ है सोलर सिस्टम का, तो शुक्र इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन सिक्कों पर बीणा बजाते हुए दिखलाया गया हिंदू राजा कौन सा था? तो ऐसा राजा जिसे जो है बीणा बजाते दिखाया गया था उसका नाम था समुद्र गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? Onam is the famous festival of which state? तो कहां पर मनाया जाता है? ओणम केरल में मनाया जाता है। एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? एक कटा हुआ हीरा जो होता है किसके कारण जगमगाता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो ब्रह्मपुत्र में तिब्बत को तोंगसोप, ठीक है, तो सोंगपो नाम से जाना जाता है। तो सोंगपो, तो सोंगपो के नाम से ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग में लाया जाता है? कौन सा दर्पण कहां पर यूज किया जाता है? जो आपकी कारें होती हैं उनकी पास में किया जाता है, ठीक है, जो आपकी पहली होती है, ठीक है, जो साइड में देखने के पीछे देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। माफ कीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? Resistance of the SI unit, या थोड़ा सा गलत हो गया, ठीक है, एसआई यूनिट पूछी हुई है रेजिस्टेंस की, तो क्या होती है? ओहम आपकी होती है, जिसे किससे डिनोट करते हैं? इससे डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Which acid is found in tomatoes? तो टमाटो में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आपका ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of the Maurya dynasty? तो मौर्य वंश की स्थापना किसने करी थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने करी थी। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया था? हाइड्रोजन बम जो है ये इसकी खोज किसने करी थी? तो इसकी खोज करी थी एडवर्ड टेलर ने। एडवर्ड टेलर द्वारा जो हाइड्रोजन बम की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग किसकी आयु का आकलन करने के लिए प्रयोग किया जाता है? जो रेडियो कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किसकी आयु पता करने के लिए किया जाता है? जीवाश्म का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जीवाश्म की आयु का पता करने के लिए रेडियो कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है? Which element is found in the most in the sun? तो हाइड्रोजन जो है सर्वाधिक पाई जाती है, करीबन आपकी 70% से अधिक जो है हाइड्रोजन पाई जाती है सूर्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो भारी जल का, हैवी वाटर का जो केमिकल पूरा फॉर्मूला होता है ये आपका डी टू होता है, जिसे हम ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो आपका फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ जो था, बृहद्रथ, बृहद्रथ जो था ये मौर्य वंश का अंतिम शासक था। होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? होम्योपैथी के संस्थापक कौन थे? तो हनीमैन द्वारा जो है होम्योपैथी की स्थापना या फिर होम्योपैथी की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निंद्रा रोग पैदा करने वाला प्रोटोजोआ होता है। निंद्रा पैदा करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा होता है आपका? ट्रिपेनोसा, ट्रिपेनोसोमा जो है, अजीब सा नाम है फिर भी याद रखना है, ट्रिपेनोसोमा जो है ये आपका निंद्रा पैदा करने वाला क्या होता है? प्रोटोजोआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? किस व्यक्ति को हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है? कपिल देव को जाना जाता है। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? हर्यक वंश की स्थापना किसने करी थी? तो बिंबिसार ने जो है हर्यक वंश की स्थापना करी थी। Next question most important, Malgudi days पुस्तक के लेखक कौन है? मालगुडी डेज किसने लिखी थी? आर के नारायण ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्मन बोरलॉग पुस्तक किस क्षेत्र में पुरस्कार, माफ करें, नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये आपका कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है और नॉर्मन बोरलॉग जो थे ये कृषि से आपके संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पर स्थित है? Where is the Kaziranga national park located? ये आपका कहां पर स्थित है? आसाम में स्थित है और इसे किसके लिए जाना जाता है? काजीरंगा को एक सिंग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? When is the world environment day celebrated? तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है हर साल 5 जून को मनाया जाता है। एक अश्व शक्ति एक हॉर्स पावर बराबर होती है, तो किसके बराबर होती है? 746 वाट के बराबर होती है। पक्षियों के अध्ययन को क्या जाता है? पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ऑर्निथोलॉजी जो है पक्षियों के अध्ययन को कहा जाता है। प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसोंग किसके शासनकाल में भारत आया था? हेनसोंग जो है ये किसके शासनकाल में भारत आया था? तो किसके काल में आया था? हर्षवर्धन के काल में आया था।
विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल कौन सा है? तो एंजल जलप्रपात जो है विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो कि कैरोनी नदी पर है, ठीक है, कैरोनी नदी पर है, जो कि वेनेजुएला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की बहन या पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? Sister of earth, twin planet of earth किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है, यानी वीनस को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संसद के प्रत्येक सदन की कार्यवाही में संसद का सदस्य ना होने होते हुए भी कौन भाग ले सकता है? ठीक है, संसद के प्रत्येक प्रत्येक सदन में सदस्य ना होने के बाद भी ये संसद में भाग ले सकता है, ये कौन होता है? ये आपका महान्यायवादी होता है, जिसे अटॉर्नी जनरल आप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? In which state Losang festival is celebrated? तो लोसांग उत्सव कहां पर मनाया जाता है? सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? बुल्फिया फूल जो है यह विश्व का सबसे छोटा फूल है। विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा फूल होता है रेफ्लेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में लिखी थी? बाबरनामा जो है किस भाषा में लिखी गई थी? तुर्की भाषा में लिखी गई थी। मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल के किस परत में होती हैं? तो मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं होती हैं, बारिश आपका होती है, चाहे जो भी आपका हो, तो किसी में होती हैं? क्षोभ मंडल में आपकी होती हैं, ठीक है, ट्रोपोस्फेयर में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकार किया गया था? फिर से सुन ले, भारतीय संविधान सभा को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकार किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था? तो भारतीय संविधान को लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? फाह्यान जो है ये किसके शासनकाल में भारत आया था? किसके काल में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। आज का लास्ट क्वेश्चन, बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? Where is the Bibi ka Maqbara located? तो बीबी का मकबरा आपका औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आपने आंसर दे दिया होगा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? एसआई यूनिट, ठीक है, यहाँ थोड़ा सा सही कर लें, हो सकता है गलत होगा। What is a unit of SI current? SI, ठीक है, एसआई यूनिट पूछी है इलेक्ट्रिक करंट की। तो इलेक्ट्रिक करंट की जो एसआई यूनिट होती है या मात्रक होता है वो क्या होता है? अंपेयर आपका होता है, जिसे ए से डिनोट करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, तड़ित चालक का चालक का आविष्कार किसने किया था? तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? फिर से सही कर लें, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? Who invented the conductor of lightning? Option आपके सामने, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो राइट आंसर रहेगा option number B, Benjamin Franklin द्वारा जो है तड़ित चालक का आविष्कार किया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? International yoga day is celebrated on which day? तो किस तिथि को मनाया जाता है? हर साल 21 जून को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, अजात शत्रु किसका पुत्र था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका कह सकता हूं, अजात शत्रु किसका पुत्र था? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, बिंबिसार का पुत्र था अजात शत्रु। क्वेश्चन नंबर पांच है, किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से, मैंने क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन करा गया है। किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? अगर आप ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं तो बिल्कुल गलत बता रहे हैं। भटनागर जो पुरस्कार है ये विज्ञान के क्षेत्र में, ठीक है, विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही कर लें। क्वेश्चन नंबर छह है, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम होता है। तो लाफिंग गैस का आपका केमिकल नेम पूछा हुआ है लाफिंग गैस का, तो राइट आंसर रहेगा option number B nitrous oxide N two O जो होता है लाफिंग गैस का रासायनिक नाम होता है। क्वेश्चन नंबर सात है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी? Who founded the Vijayanagar empire? तो विजयनगर एम्पायर की स्थापना किसने करी थी? हरिहर एवं बुक्का द्वारा जो है 1336 ईस्वी के लगभग जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर आठ है, वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? How many players are there in a side in water polo? यानी एक पक्ष यानी एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है वाटर पोलो में? तो कितनी संख्या होती है? सात इनकी संख्या होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, टेंडन किससे जोड़ता है? जो टेंडन होता है ये किससे कनेक्टेड करता है? तो किससे कनेक्ट करता है? मांसपेशियों को हड्डी से कनेक्ट करता है टेंडन। ये टेंडन जो होता है ये मांसपेशी और हड्डी को जोड़ को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, हड्डी से हड्डी के जोड़ को क्या कहा जाता है? हड्डी से हड्डी के जोड़ को क्या कहा जाता है? तो हड्डी से हड्डी के जोड़ को लिगामेंट कहा जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वन टू वन ज्वाइंट जिसे क्या कहता है? लिगामेंट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अनीमोमीटर से क्या मापा जाता है? What is measured by an anemometer? Anemometer से क्या मापा जाता है? वायु की गति अनीमोमीटर द्वारा मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? ये तो आपको पता होगा, जो एट्थ शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन का, इसमें how many language हैं, कितनी लैंग्वेज हैं? बाई, ठीक है, कितनी लैंग्वेज है? बाईस लैंग्वेज आपकी रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा के कार्यकाल जो होता है वो कितना होता है? सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष का, और राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वो उसका कार्यकाल होता है पांच वर्ष का। क्योंकि राज्यसभा का सदस्य या फिर अध्यक्ष जो आपका होता है वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। उपराष्ट्रपति का वैसे ही कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। इसी बात पर अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? What is dry ice called it? तो शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू को क्या कहा जाता है? शुष्क बर्फ भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने करी थी? Why whom was the Satyashodhak Samaj founded in 1873? अठारह सौ तिहत्तर में किसके द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना करी गई थी? ज्योतिबा फुले द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना करी गई थी। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाड़ी वंश के युद्ध 1760 में किनके मध्य हुआ था? In the battle of Vadi Vansh 1760। सो सत्रह में साठ में वाड़ी वंश का युद्ध जो है किनके मध्य हुआ था? इंग्लैंड और फ्रेंच के मध्य हुआ था, यानी ब्रिटेन और फ्रेंच के मध्य जो है वाड़ी वंश का युद्ध हुआ था, जिसमें ब्रिटेन ने जो है फ्रेंच को हरा दिया था, यानी फ्रांस को हरा दिया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपिस जो होती है सबसे छोटी हड्डी होती है, और इसे हिंदी में रकाब कहते हैं, ठीक है, रकाब हड्डी कहते हैं। और ये तीनों की तीनों हड्डियां हथौड़ा, एविल, रकाब, ठीक है, इंग्लिश में याद रखो तो मेलिस, इनकस और स्टेपिस, ये सभी आपकी किसमें पाई जाती हैं? मानव शरीर के कान में पाई जाती है, जिसमें सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? What is the largest bone on the human body? मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है जांघ की हड्डी, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है फीमर हड्डी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने करी थी? भारत की समुद्री रास्ते की खोज किसके द्वारा करी गई थी? वास्को डिगामा द्वारा करी गई थी। वास्को डिगामा द्वारा करी गई थी और कब करी गई थी? चौदह सौ अट्ठानवे में करी गई थी। चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वास्को डिगामा भारत में किसके काल में आया था? मुगलों के काल में आया था या किसी और के शासन के काल में आया था? कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस आपका इंपॉर्टेंट है, वर्ष चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा भारत में कहां उतरा था? सबसे पहले वास्को डिगामा जो है भारत में कौन से स्थान पर उतरा था चौदह सौ अट्ठानवे में? तो कालीकट केरल में ये सबसे पहले उतरा था। कालीकट कोझिकोड, ठीक है, कालीकट कोझिकोड केरल में ये उतरा था। अब कालीकट केरल में मुझे ज्यादा याद नहीं है, ठीक है, तो मुझे ऐसे रट्टा याद है तो मैं केरल बोल रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है?
मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र होता है, what is the chemical formula of milk of magnesia? तो क्या सूत्र होता है? M G O H two. याद रखें M G O H two जो होता है ये मिल्क, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र होता है इसका, और केमिकल नाम याद रखते हैं magnesium hydroxide. Magnesium hydroxide milk of magnesia का रासायनिक नाम होता है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सांची का स्तूप कहाँ निर्माण किस, माफ करें, सांची का स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? Who build the Sanchi stupa? तो सांची के स्तूप का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अशोक द्वारा करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? In which state is the Sanchi stupa located? तो सांची का स्तूप कहां पर स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। चलिए मध्य प्रदेश में कहां पर स्थित है सांची का स्तूप, आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? At present time how many schedules are there in the Indian constitution? Bharat के संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां। कितने अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां। और भाग कितने हैं? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिप्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? ये किस वाद्य के लिए, किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है? Hariprasad Chaurasia is famous for which musical instrument? Most important question. Hariprasad Chaurasia जो थे क्या बजाते थे? बांसुरी आपकी बजाते थे। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, प्लेग निम्न में से किसके कारण फैलता है? प्लेग नामक बीमारी जो है ये कौन से वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ या फिर कवक द्वारा फैलती है? किसके द्वारा ये फैलती है? किसके द्वारा फैलती है? ये आपकी विषाणु, माफ करिए, जीवाणु के कारण नहीं, बैक्टीरिया के कारण फैलती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता जिसे छुआछूत कहते हैं का अंत करता है? कौन सा भारत का आर्टिकल यानी अनुच्छेद है जो भारत में अस्पृश्यता या फिर छुआछूत का अंत करता है? कौन सा अनुच्छेद करता है? अनुच्छेद सत्रह जो है आपका भारत में छुआछूत का अंत करता है। और मोस्ट इंपोर्टेंट आता है, ये आपके मौलिक अधिकारों में जोड़ा गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? Who is the first law officer of the government of India? तो कौन होता है? भारत का महान्यायवादी जो होता है ये पहला विधि अधिकारी आपका होता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, लोक से लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? जो लोक लेखा समिति होती है यह अपनी रिपोर्ट किसे सबमिट करती है? लोकसभा स्पीकर को सबमिट करती है। तो किसे करती है? लोकसभा अध्यक्ष को अपनी रिपोर्ट सौंपती है। क्वेश्चन नंबर तीस है, राज्यपाल अपना त्यागपत्र किससे देता है? जो राज्यपाल होता है अपना रिजाइनिंग लेटर जो होता है किसे सौंपता है? राष्ट्रपति को सौंपता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस आपके सामने है, हवाई जहाज वायुमंडल में किस परत पर उड़ते हैं? जो आपके हवाई जहाज होते हैं, एरोप्लेन होती है, कहां पर फ्लाई करते हैं?
समताप मंडल में क्या करते हैं? उड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, बत्तीस है, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थे? जो अष्ट प्रधान होते हैं ये किसके शासनकाल में थे? शिवाजी के काल में थे, ठीक है, शिवाजी के काल में थे। या ऑप्शन में आपको मराठा भी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में 78 ईस्वी में हुआ था? जो शक संवत है इसकी स्थापना जो है 78 ईस्वी में हुई थी। किसके द्वारा करी गई थी? कनिष्क द्वारा करी गई थी, ठीक है, कनिष्क द्वारा करी गई थी। क्वेश्चन नंबर 34 है, कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? Where was the capital of Kanishka? तो कहाँ पर थी? तो इसकी राजधानी थी आपकी ऑप्शन नंबर बी पुरुषपुर, ठीक है, पुरुषपुर जिसे वर्तमान में पेशावर के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 35 है, उत्तरी पूर्व की खोज किसने की थी? उत्तरी ध्रुव की खोज किसके द्वारा करी गई थी? माफ करें, गलत बोला था पहले मैंने। नॉर्थ पोल डिस्कवर किसके द्वारा करा गया था? तो उत्तरी ध्रुव की खोज किसने करी थी? रॉबर्ट पीरी द्वारा उत्तरी ध्रुव की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने करी थी? Who discover the south pole? आपके north pole, south pole, east pole, इस तरह से आपके पूछे जाते हैं, पर मैक्सिमम आपके कौन सा? ईस्ट और साउथ, माफ करें नॉर्थ और साउथ, ठीक है, नॉर्थ और साउथ पूछा जाता है तो नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ पोल की स्थापना खोज किसने करी थी? एमरसेन ने, ठीक है, एमरसेन द्वारा जो है साउथ पोल की खोज करी गई थी। मार्श गैस किसे कहते हैं? मार्श गैस किसे कहा जाता है? तो मीथेन को मार्श गैस भी कहा जाता है और सी एच इसका फॉर्मूला सूत्र होता है। संसार का सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा लिविंग बर्ड कौन सा है? शतुरमुर्ग। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, संसार का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? Which is the smallest bird in the world? तो सबसे छोटा पक्षी कौन है? गुंजुम पक्षी या फिर जिसे हम हमिंग बर्ड भी कहते हैं। तो बोथ ऑफ आपका रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब श्रव्य तरंगे की आवृत्ति कितनी होती है? जो फ्रीक्वेंसी आपकी बताई है इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक वेव की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से कम होती है, ठीक है, 20 हर्ट्ज से कम जो आवृत्ति होती है इन्हें अवश्रव्य तरंगे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में प्रकाश की चाल कितनी होती है? जो वायु होती है इसमें किसकी चाल पूछी हुई है, जल्दी से बताइए, प्रकाश की चाल पूछी हुई कितनी होती है? What is the speed of light in air? तो option number B, option number A दोनों राइट आंसर रहेंगे। तीन मल्टीप्लाई दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड, इसे किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर फाइव किलोमीटर प्रति सेकंड आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बतालीस है, ह्यूमरस नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? Where is the bone called it humerus found? Humerus नामक हड्डी कहाँ पर पाई जाती है? तो आपकी जांघ में, माफ करें, ऊपरी भुजा में पाई जाती है। ह्यूमरस नामक हड्डी ऊपरी भुजा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच किस देश से हैं? जो आपके नोवाक जोकोविच हैं ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं, इनकी कंट्री कौन सी है? तो राइट आंसर रहेगा option number D Serbia. Serbia जो है ये नोवाक जोकोविच की देश है। अब नाम मैंने भाई पहले बार सुना, ठीक है, नोवाक जोकोविच का नाम तो मैंने सुना हुआ है, पर कंट्री का नाम सबसे पहले सुना हुआ। तो टेनिस खिलाड़ी का नाम मैक्सिमम ऐसे देश से आते हैं, ठीक है, ऐसे देश से आपके आते हैं जो जिनका नाम आपने मैक्सिमम नहीं सुना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? In which year did CV Raman get the Nobel prize? तो नोबेल प्राइज सीवी रमन को किस वर्ष दिया गया था? 1930 में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 45 है, राष्ट्रीय ध्वज में सफेद रंग किसका प्रतीक होता है? इससे पहले अब तक आपने वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं करा है, वीडियो को जल्दी से दोस्तों लाइक कर देना है, जल्दी से शेयर कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आती रहेंगी। इसका राइट आंसर रह जाएगा जो सिंबल आपका नेशनल फ्लैग होता है जिसमें व्हाइट कलर जो होता है ये किसका सिंबल होता है? ये शांति का प्रतीक होता है, ठीक है, किसका प्रतीक होता है? शांति का प्रतीक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध साम्राज्य की प्रथम राजधानी कौन सी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मगध साम्राज्य की प्रथम राजधानी कौन सी थी? First capital of, of Magadha empire तो कौन सी थी? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा, राजगिरी जो थी ये मगध साम्राज्य की पहली राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को नॉमिनेट कर सकता है? किसके तहत कर सकता है? एंग्लो इंडिया के तहत कर सकता है। कितने सदस्य? 12 सदस्य जो है ये राज्यसभा में क्या कर सकता है? नॉमिनेट कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति एंग्लो इंडिया समुदाय के कितने सदस्यों को लोकसभा में नॉमिनेट कर सकता है? तो लोकसभा की बात करी जाए दो सदस्य नॉमिनेट कर सकता है, राज्यसभा के में बारह, टोटल आपके संसद में कितने चले गए? टोटल सदस्य चले गए आपके चौदह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ राज्य तथा समवर्ती सूची का वर्णन किस अनुसूची में किया गया है? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का वर्णन है कौन सी अनुसूची में किया गया है? जल्दी से बताइए। तो कौन सी अनुसूची में इनका वर्णन किया गया है? अनुसूची सात में, ठीक है, सेवन शेड्यूल में जो है आपका वर्णन किया गया है संघ का, राज्य का और समवर्ती सूची का। लास्ट क्वेश्चन है, नहीं क्वेश्चन पचास है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केवल लामजुआ कहां पर स्थित है? केवल लामजुआ नेशनल पार्क जो है ये कहां पर स्थित है, यानी कौन सी स्टेट में स्थित है? भारत की मणिपुर राज्य में स्थित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता की गई है? फ्रीडम ऑफ द प्रेस ये कौन से आर्टिकल में दिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के? कौन से आर्टिकल में दिया गया है?
अनुच्छेद 19 ए के आर्टिकल में दिया गया, यानी आर्टिकल 19 ए के तहत जो है प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, विद्युत धारा को अमीटर में मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? विद्युत धारा को अमीटर में मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? अमीटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, अंपेयर में मापने के लिए। इसके एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का अंपेयर होता है और मापा किसके द्वारा जाता है? अमीटर द्वारा इसे मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, एवियन इन्फ्लुएंजा बर्ड फ्लू किसके कारण फैलता है? नाम सुन ले, बर्ड फ्लू का जो पूरा नाम होता है वो होता है एवियन इन्फ्लुएंजा फ्लू। और ये आपका कौन सा वायरस होता है? ये आपका एक प्रकार का वायरस होता है जिसका सूत्र जो है फिर कह सकते हैं इसका कोड जो होता है एच फाइव एन वन, ठीक है, एच फाइव एन वन विषाणु यानी वायरस द्वारा फैलता है बर्ड फ्लू। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, किसी तारे का रंग से पता चलता है, उसका क्या पता चलता है किसी तारे के रंग से? तो उसका ताप का पता चलता है, उसका टेम्परेचर क्या होगा उसके रंग से ही पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनेबार किसका अयस्क होता है? सिनेबार किसका अयस्क होता है? यहां पर सही कर लें, सिनेबार के स्पेलिंग मेरे ख्याल से गलत होंगे। सिनेबार किसका अयस्क होता है? पारे का अयस्क होता है, ठीक है, पारे का सूत्र क्या होता है? एच जी इसका सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिकॉन क्या है? What is silicon? तो सिलिकॉन एक प्रकार का क्या है? अर्धचालक यानी सेमी कंडक्टर है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, बरसाती रेनकोट किसके बनाया जाता है? जो बरसाती या फिर रेनकोट होते हैं इन्हें किनका बनाया जाता है? रेनकोट आर मेड फ्रॉम, तो किसके बनाए जाते हैं? पॉलीकार्बोनेट के बनाए जाते हैं। पॉलीकार्बोनेट के जो आपके छाते होते हैं उन्हें बनाया जाता है, जो कि हम बरसात में यानी इस महंत में प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, कोशिका के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? What is the science of the study of cell called it? तो कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, खाने के पदार्थ को पैक करने में कौन सा प्लास्टिक प्रयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जामिनर अब थोड़े से डिफरेंट क्वेश्चन ही पूछ रहा है आपके एग्जाम में। तो खाने के पदार्थ के जो पैक होते हैं उनमें कौन सी प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? उसमें पॉली इथिलीन का प्रयोग किया जाता है, पॉलीइथिलीन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संतरा एवं नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दोनों क्या होते हैं? दोनों आपके खट्टे होते हैं, इनमें विटामिन सी आपका पाया जाता है और इनमें एसिड कौन यानी अम्ल कौन सा पाया जाता है? तो इनमें आपका सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। In which acid is found orange and lemon, कौन सा? Citric acid. Question number ग्यारह है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन सी थी? Who was the first film actor nominate to Rajya Sabha? तो राइट आंसर क्या रहेगा? देविका रानी इसका राइट आंसर नहीं ना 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 ना, ठीक है, इसके लिए आपने कल बहुत सारा प्यार दिया था, तो इसका राइट आंसर रहेगा option number B, Nargis Dutt जो थी ये पहली अभिनेत्री थी जिसे जो है राज्यसभा में क्या करा गया था, नॉमिनेट किया गया था।
क्वेश्चन है, अकबर ने दीन ए इलाही धर्म किस वर्ष पारित किया था? अकबर द्वारा दीन ए इलाही धर्म को कौन से वर्ष में पारित किया गया था? पंद्रह ठीक है, चारों के चारों ऑप्शन चेंज करने की जरूरत नहीं रही, माफ करें, ठीक है। तो पंद्रह इसका राइट आंसर रहेगा, सारे टिक करना, ठीक है, सारे टिक कर दिया आपने, तो इसका राइट आंसर आपको लग गया होगा पता। नेक्स्ट क्वेश्चन करंट का क्वेश्चन जुड़ा हुआ है, रवि कुमार दहिया निम्न में से किस खेल से संबंधित है? कल इन्होंने क्या जीता था? कल इन्होंने सिल्वर मेडल आपका जीता था टोक्यो ओलंपिक में। तो पूछ सकता है कौन से खिलाड़ी ने आपके किससे संबंधित है? आपकी कुश्ती यानी रेसलिंग से, रेसलिंग से आपके संबंधित है, ठीक है, कुश्ती से आपके संबंधित है। तो कुश्ती में कौन सा खिलाड़ी था? ये तेईस वर्ष के आपके खिलाड़ी हैं, ये भी आपको याद रखना है, मेरे से छोटे, ठीक है, मेरे से दो करीब करीबन दो साल छोटे हैं। तो रवि कुमार दहिया ने जो टोक्यो ओलंपिक में क्या जीता था? सिल्वर मेडल जीता था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो किसके द्वारा जो है बिल्ड करी गई थी चार मीनार? कुली कुतुब शाह, ठीक है, कुली कुतुब शाह द्वारा जो है चार मीनार का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारत में नागरिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? Who is called the father of civil service in India? जो आपकी सिविल सर्विस होती है इनका जनक किसे कहा जाता है भारत में? तो किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलेना किस धातु का अयस्क होता है? Galena is an ore of the which metal? तो किस धातु का अयस्क होता है गलेना? आपका सीसे का, ठीक है, पीबी का ये क्या होता है? अयस्क होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो रियल नेम आपका स्वामी विवेकानंद का क्या था? नरेंद्र नाथ दत्ता, ठीक है, क्या था? नरेंद्र नाथ दत्ता। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहां से होकर गुजरती है? जो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा है ये कहां से होकर गुजरती है? Where does the international date line pass? तो कहां से होकर गुजरती है? 180 डिग्री देशांतर से होकर गुजरती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है 180 डिग्री देशांतर से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करंट का क्वेश्चन है, 719 लवीना बोरगोहेन किस खेल से संबंधित है? अजीब सा नाम है पर ये भारतीय हैं जिन्होंने हाल ही में कौन सा मेडल जीता था, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। और ये कौन से खेल से आपके संबंधित है? लवीना बोरगोहेन किस खेल से संबंधित है? तो कौन से खेल से संबंधित है आपकी? बॉक्सिंग से आपकी संबंधित है, ठीक है। किसमें जीता था इन्होंने? ब्रॉन्ज मेडल जीता था बॉक्सिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? Where is the Salim Ali National Park located? Salim Ali राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सलीम अली पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? अब पहले क्या पूछा हुआ था? पहले पूछा था राष्ट्रीय उद्यान, यहां पर आपका पक्षी अभयारण्य पूछा हुआ है, कहां पर है? जम्मू में नहीं है, ठीक है ना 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 ना, ये भी जम्मू में नहीं है, ये आपका कहां पर स्थित है? गोवा में स्थित है। अगर पक्षी अभयारण्य पूछे सलीम अली। क्वेश्चन नंबर बाईस है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? तो नीरज चोपड़ा आपके किस खेल से संबंधित है? Neeraj Chopra is related to which sport? तो कहां से संबंधित है आपके? जैवलिन थ्रो से, यानी भार तोला फेंकने से संबंधित है। और ये क्वालिफाई है फाइनल के लिए, हो सकता है, ठीक है, हो सकता है ये गोल्ड मेडल जिता दे भारत को, पहला गोल्ड मेडल ये जिता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? जो कवकों की कोशिका होती है ये किसके बनी होती है, किसके द्वारा बनी होती है? तो किसकी बनी होती है? काइटिन या फिर हेमी सेलुलोज की बनी होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, कवकों की कोशिका जो होती है काइटिन या फिर हेमी सेल्यूलोज की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा किस महाद्वीप में स्थित है? तो सहारा जो है ये किस महाद्वीप में स्थित है? माफ करें मैंने ध्यान नहीं दिया था। सहारा जो आपका कहां पर पड़ता है? अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। और साथ में ना आपको जो है देशों के नाम जोड़ दिए, ठीक है, देशों के नाम जोड़ दिए, तो यहाँ आपके क्या आने थे? यहाँ पर आपके आने थे महाद्वीप। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, विश्व में सबसे लंबी तटीय रेखा किस देश की है? सबसे लंबी तटीय रेखा कौन से देश की है? तो किस देश की है? कनाडा देश की है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा कहां होती है? Where is the highest rainfall in the world? तो विश्व की सबसे अधिक बारिश बारिश जो आपकी होती है भारत के किस स्थान पर होती है? मानसीराम मेघालय में सबसे अधिक वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? Who was the first Lok Sabha speaker? तो कौन थे आपके पहले लोकसभा स्पीकर? तो कौन थे आपके? GB Mavalankar. Option number B right रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन थे? प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन थे? Who was the first deputy speaker of Lok Sabha? तो पहले उप अध्यक्ष कौन थे लोकसभा के? अनंत शयनम, ठीक है, अय्यर। अनंत शयनम अय्यर जो थे पहले उप अध्यक्ष थे लोकसभा के। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय और हर्षवर्धन के बीच किस नदी के तट पर युद्ध हुआ जिसमें हर्षवर्धन की पराजय, यानी हर्षवर्धन जो था हार गया था, किससे हारा था? चालुक्य शासक पुलकेशिन, ठीक है, पुलकेशिन से। तो किस नदी पर इनका युद्ध हुआ था? नर्मदा नदी पर इनका युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of the Gupta dynasty? तो गुप्त वंश की स्थापना किसने करी थी? श्री गुप्त ने करी थी। यहां पर मौर्य वंश नहीं पूछा, मौर्य वंश की चंद्रगुप्त मौर्य ने करी थी। गुप्त जो थे इसकी स्थापना श्री गुप्त ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत के महान व्याकरण पतंजलि किसके समकालीन थे? जो पतंजलि थे ये किस के शासन काल में थे? किसके शासन काल में थे? पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र के शुंग, ठीक है, पुष्यमित्र शुंग के शासन काल में थे पतंजलि। एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of an ATM? तो इसकी होती है full form automatic teller machine. अगर आपको याद नहीं है, सीधा आपको याद रखना है टेलर। एक टेलर था, उसने ऑटोमेटेड ऑटोमेटेड मशीन चलाई, ठीक है, उसने ऑटोमेटेड मशीन चलाई किसके द्वारा? टेलर ने, ठीक है, टेलर ने ऑटोमेटेड मशीन चलाई, बस याद हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोल्ड गोल्ड किसका मिश्रण धातु है? Rolled gold is alloy of, तो किसका मिश्रण धातु होता है? कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण धातु होता है। कॉपर का सिंबल Cu होता है और एल्यूमिनियम का सिंबल Al आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? Which element is found in maximum quality in university? तो यूनिवर्स, यूनिवर्स में, माफ करें, यूनिवर्स में सबसे अधिक कौन सा तत्व यानी एलिमेंट पाया जाता है? हाइड्रोजन आपकी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 35 है, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है, तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जो है किसके द्वारा आपका होता है? किसके द्वारा होता है? संसद के दोनों सदनों द्वारा होता है, यानी राज्यसभा और लोकसभा दोनों द्वारा जो है उपराष्ट्रपति चुना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद की अपर हाउस उच्च सदन को क्या कहा जाता है? तो अपर हाउस आपको पता है राज्यसभा को कहा जाता है, लोअर हाउस किसका जाता है? लोकसभा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, करंट का क्वेश्चन, मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है और इन्होंने पहला कौन सा मेडल जिताया था? इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल आपका भारत को पहला ब्रॉन्ज मेडल जिताया था। किसमें जिताया था? जल्दी तो बताइए, भारतोला में जिताया था, ठीक है। पहला गोल्ड मेडल जो है टोक्यो ओलंपिक 2020 में पहला ओलंपिक जिताया था भारत को भारतोला मीराबाई चानू द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दास प्रथा का उन्मूलन 1843 में किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? दास प्रथा का उन्मूलन यानी अंत जो है 1843 के आसपास जो है किस गवर्नर जनरल ने करा था? लॉर्ड एलनबरो, ठीक है, लॉर्ड एलिनबेरो द्वारा करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? हड़प नीति जो थी ये किस लॉर्ड द्वारा शुरू की गई थी या फिर लागू की गई थी? लॉर्ड डलहौजी द्वारा शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर 40 है, महाराजा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? What was the name of the Maharana Pratap horse? तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? चेतक, ठीक है, चेतक आपका अभी आपने आपका चेतक, ठीक है, चेतक स्कूटर का नाम सुना होगा, ठीक है, बस याद रखना है, चे, चेतक स्कूटर जो था ये किसका था? ठीक है, चेतक किसका था? चेतक आपका महाराणा प्रताप का था। क्वेश्चन नंबर 41 है, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? पहले फाइनेंस मिनिस्टर आपके पूछे हुए हैं, कौन थे भारत के? तो राइट आंसर क्या रहेगा? आर के षणमुखर चटर्जी। आर के षणमुख चटर्जी थे, ये वित्त मंत्री थे स्वतंत्र भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला उपग्रह कौन सा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहली सैटेलाइट आपकी पूछी हुई है, वर्ल्ड की पहली सैटेलाइट कौन थी? स्पुतनिक वन थी, ठीक है। स्पुतनिक वन जो थी आपकी पहली सैटेलाइट थी दुनिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वांतर भारत का सबसे सबसे बड़ी झील है या हाँ सबसे बड़ी झील लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? भारत की, माफ करें, पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक झील जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो आपकी कहां पर पड़ती है? मीरो मणिपुर राज्य में पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में औसतन कितना समय लगता है? यहां पर थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के बोला हुआ है, यानी सूर्य के प्रकाश को पहुंचने के लिए, पृथ्वी तक पहुंचने के लिए कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह सेकंड पॉइंट छह सेकंड ही, ठीक है, पॉइंट छह सेकंड आप रहने भी दे सकते हो, आठ मिनट सोलह सेकंड के करीब लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना सेकंड का समय लगता है? तो कितने सेकंड का समय लगता है? 1.8 सेकंड का समय लगता है चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नामदफा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? Namdapha national park is located in which state? तो कहां पर स्थित है? नाम को दफा करो, ठीक है, नाम को दफा करो अरुणाचल प्रदेश में। याद हो गया, नाम को कहां दफा करना है? नाम को आपको दफा करना है अरुणाचल प्रदेश में, तो ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में स्थित जादूगोड़ा का खान किसके लिए प्रसिद्ध है? जादूगोड़ा जो है इसे किसके लिए जाना जाता है? यूरेनियम के लिए इसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? Why हम इसी chief minister is appointed, तो चीफ मिनिस्टर की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल द्वारा करी जाती है। बस याद रखना है, हमारे देश का प्रधानमंत्री जो होता है हमारा क्या कह सकते हैं, ठीक है, इसे कह सकते हैं राजा कौन होता है हमारे देश का, यानी भारत का राजा कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। उसी तरह राज्य का जो प्रधानमंत्री होता है वो कौन होता है? राज्यपाल होता है, ठीक है। प्रधान प्रधान माफ करें, राजा राज्यपाल होता है राज्य का, और मुख्यमंत्री जो होता है वो आप एक प्रकार का राष्ट्रपति या फिर क्या मान सकते हैं उसका, अब याद नहीं आ रहा, ठीक है, सलाहकार भी मान सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको डिपेंड करता है किस तरह से आपको याद रखना है। भारतीय राज्य नागालैंड की आधिकारिक भाषा क्या है? ऑफिशियली लैंग्वेज पूछी हुई है नागालैंड स्टेट की, तो क्या है? अंग्रेजी है, ठीक है। बात करें पूर्वी राज्यों की और दक्षिणी राज्यों की, तो इसमें मैक्सिमम आपकी कौन सी भाषा बोली जाती है? इंग्लिश ही बोली जाती है। और हाड़े उत्तर साइड आने तो भाई साहब हिंदी इंग्लिश आंदी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा कराने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? यानी जो आर्टिफिशियल रेन होती है, यानी कृत्रिम वर्षा होती है, किसके द्वारा कराई जाती है? सिल्वर आयोडेट द्वारा करवाई जाती है। और सिल्वर आयोडेट का सूत्र याद रखें ए जी एल आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबसे लंबी नदी पूछी है दक्षिण भारत की, which is the longest river in South India? तो साउथ इंडिया की होती है गोदावरी, जिसकी लंबाई कितनी है? एक हजार चार सौ, एक हजार चार सौ पैंसठ किलोमीटर है। लिटमस पत्थर किससे प्राप्त किया जाता है? जो लिटमस पेपर पत्थर होता है इसे किससे प्राप्त किया जाता है? लाइकेन से प्राप्त किया जाता है।
जीवाणु यानी बैक्टीरिया क्या है? बैक्टीरिया जो होता है एक कोशिकीय होता है, दो कोशिकीय होता है, तीन कोशिकीय होता है या इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जो बैक्टीरिया होते हैं ये एक कोशिकीय होते हैं, तो बैक्टीरिया जो है जल्दी समाप्त हो जाते हैं और वायरस जल्दी समाप्त नहीं होते। तो यहाँ से आपको थोड़ा सा हिंट मिलेगा, मिल गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको वायरस से ही आएगा। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किया जा रहे हैं? यानी अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमी में जो नोबेल प्राइज दिया रहा है ये कौन से सन से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ उनहत्तर के सन से दिया जाता है। नाइनटीन सिक्सटी नाइन से जो है अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? Who is the author of the book Discovery of India? तो डिस्कवरी किसने करी थी? जवाहरलाल नेहरू ने जो है भारत की डिस्कवरी करी थी नाम के लिए ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सानिया मिर्जा किस खेल से संबंधित है? Sania Mirza is related to which sport? बाकी नाम तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा अब, ठीक है, अब कभी कम ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनसे। तो सानिया मिर्जा आपकी किससे संबंधित है? टेनिस से आपकी संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली की राजधानी रोम किस नदी के किनारे बसा है? इटली की राजधानी क्या है? रोम है। ये कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? फिर से सुन ले, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? किसके शासनकाल में भारत आया था? मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्री इब्न बतूता कहां से आया था, यानी कौन से देश से आया था? Where did the traveller Ibn Battuta come from? कहां से आया था? चीन से तो आया नहीं था, ठीक है, चीन अफ्रीका में नहीं पड़ता, अफगानिस्तान में नहीं पड़ता, नन ऑफ दिस या फिर मोरक्को। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ई, मोरक्को से आपका आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? जो सेवन शेड्यूल है आपका, ये को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ये किससे रिलेटेड रहा है? तो ये आपका दल बदल विधेयक से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दल बदल, दल बदल विवेक के संबंधित है सेवन शेड्यूल। क्वेश्चन नंबर सात है, विषाणु क्या है? What is virus? तो वायरस एक प्रकार का क्या होता है? एक कोश की होता है, दो कोश की होता है, अकोशिकीय होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो किस प्रकार का होता है? अकोशिकीय, ठीक है, अकोशिकीय होता है विषाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात वाहनों के समय समय मुद्रा सर्वाधिक किस धातु के बने थे? जो सात वाहन का समय था, यानी सात वाहनों जो आपके शासनकाल थे, इनके समय जो मुद्रा हुआ करती थी ये किस धातु की बनी होती थी? चांदी, सीसा, तांबा या फिर सोना का। तो बस याद रख लो, इससे आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, ठीक है, याद हो जाएगा। सात वाहन यानी सात से आपको याद रखना था, सात राजा थे, सात राजाओं को अलग अलग बांट दिया था, तो सात राजा को क्या था, सौ रुपये सात लोगों को बांटोगे तो कम हो जाएंगे, ठीक है, एक राजा को बांटोगे तो सौ रुपये ज्यादा हो जाएंगे। तो सात, सात वाहन यानी सात लोगों के पास ज्यादा, ठीक है, थोड़ी थोड़ी सी वो थी, तो इसमें तो थी क्या होगी, गरीबी आ गई, तो गरीबी आने से तो इनके पास जो है क्या बच गया, इनके पास सिर्फ आपका सीसा ही बचा। तो गरीबी ज्यादा आ गई तो आपके पास क्या होगा ना, चांदी होगी, तांबा होगा, सोना होगा, सीसा बचा हुआ। तो इनके काल में जो है मुद्रा हुआ करती थी, सीसे की हुआ करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ? गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पंद्रह ईस्वी पूर्व में लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? Which is the largest satellite of the solar system? सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो सबसे बड़ा उपग्रह है गैनीमेड। गैनीमेड जो है सबसे बड़ा उपग्रह है। चलिए आपको बताना है गैनीमेड जो है किस ग्रह का उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? Which is the smallest satellite of the solar system? हमारे सोलर सिस्टम की सबसे छोटी सबसे छोटी सैटेलाइट कौन सी है? तो ये सबसे छोटी सैटेलाइट है डीमोस। यहाँ पर थोड़ा सा गलत है, डीमोस आपका रहेगा। चलिए आपको डीमोस का बताना है, डीमोस जो है किस ग्रह का सबसे छोटा उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतदान के समय मतदाताओं की उंगलियों पर निशान लगाने वाली स्याही किसकी बनाई जाती है? जो स्याही होती है मतदान में लगाई जाती है, किसकी बनाई जाती है? सिल्वर नाइट्रेट की स्याही होती है, जिसका सूत्र ए जी एन ओ थ्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकेट न्यूटन के किस नियम के आधार पर उड़ता है? न्यूटन के किस नियम पर आधार पर रॉकेट उड़ता है? तीसरे नियम के आधार पर उड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन्ग द्वीप किसे कहा जाता है? लॉन्ग द्वीप किसे कहा जाता है? जजीबार को लॉन्ग द्वीप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा एवं केसरी समाचार पत्र के संपादक कौन थे? Who was the editor of the Maratha and Kesari? तो कौन थे? तो आपके बाल गंगाधर तिलक जो थे ये क्या थे? मराठा और केसरी समाचार पत्र के एडिटर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय घोल का पीएच मान कितना होता है? तो अम्लीय घोल का जो एसिड होते हैं उनका पीएच मान सात से कम होता है और जो क्षारीय होते हैं उनका पीएच मान जो होता है सात से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में वृहद स्नानागार कहा जाता था। The great bath किसे कहा जाता था इंडियन सिविलाइजेशन में? तो किसे कहा जाता था? मोहनजोदड़ो को। तो option number B right answer रहेगा, मोहनजोदड़ो को कहा जाता था। एक बार क्वेश्चन ये चेक कर लेना। उन्नीस सौ बहत्तर की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? What was the purpose of the Butler Commission 1972? तो 1972 में आपकी बटलर कमेटी आई थी, किसके लिए आई थी? भारत सरकार तथा देसी रियासतों के बीच संबंधों का सुधार करने के लिए बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन बंधु के नाम से किसे जाना जाता है? दीन बंधु के नाम से किसे जाना जाता है? Who was the Deen Bandhu? तो दीन में बंधु था, ठीक है। दीन का बंधु कौन था? चितरंजन दास? ना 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 ना, तो दीन बंधु आपका कौन था? सी एफ एंड्रूज था। तो दिन को आपको मैंने इसे किस तरह समझाया, दिन हो रहा है यानी दिन को क्या कहते हैं? डे कहते हैं। तो डे आपका इंग्लिश वर्ड है, तो डे आपका इंग्लिश वर्ड है तो आपका आंसर भी क्या आना चाहिए? इंग्लिश का आना चाहिए। तो C F Andrews, Andrews English का शब्द है, याद हो गया, मारो गोली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? अब यहां से क्वेश्चन आपका पूछता है कि दीनबंधु, तो चलिए आपको बताना है कि देशबंधु किसे कहा जाता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। तो देशबंधु किसे कहा जाता है? और इसका राइट आंसर है भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संबंध पर आधारित है? तो किससे संबंधित है? शक संबंध से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोतियों का द्वीप किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
What is the island of pearls called it? तो मोतियों का द्वीप किसे कहा जाता है? बहरीन को कहा जाता है। कथक कहाँ का नृत्य शैली है? जो कथक है, ठीक है, तो कथक आपका कहाँ से शैली है? उत्तर भारत की शैली है, ठीक है, माफ करें, उत्तर भारत में किया जाता है ये नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो के मंदिर किस राज्य में स्थित है? In which state is the temple of Khajuraho located? तो कहां पर स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किसके द्वारा करवाया था? Who built the temple of Khajuraho? Right answer क्या रहेगा? चंदेल शासक, बिल्कुल से ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चंदेल शासकों द्वारा खजुराहो मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? जो असहयोग आंदोलन था इसका नेतृत्व किसके द्वारा करा गया था? चलिए आपको बताना है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है कब करी गई थी? उन्नीस सौ किसमें, ठीक है, उन्नीस सौ कौन से सन में करी गई थी, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। और इसकी अध्यक्षता यानी नेतृत्व किसने करा था? इसे लीड करा था महात्मा गांधी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंगराज मंदिर कहां पर स्थित है? Where is the Lingaraj temple located? तो कहां पर स्थित है? भुवनेश्वर ओडिशा में स्थित है। मुगल दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? मुगल दरबार में पहला अंग्रेज कौन आया था? कैप्टन कौन? Captain captain Hawkins. Captain Hawkins था पहला अंग्रेज था जो कहां पर आया था? मुगल दरबार में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ पांच में बंबई में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने करी थी? यह हाल ही में किसमें पूछा गया था? ट्रेन में क्वेश्चन पूछा गया था। सर्वेंट ऑफ इंडिया की स्थापना किसने करी थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी स्थापना करी थी। अभी सन भी याद रख लें, उन्नीस सौ पांच में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा जो है सर्वेंट ऑफ इंडिया की स्थापना मुंबई में करी गई थी। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से आंसर देना है, नहीं तो क्वेश्चन को गलत करोगे। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तर उत्तरदायी होते हैं? किसके लिए होते हैं? प्रधानमंत्री के लिए? ना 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 ना, प्रधानमंत्री के लिए नहीं, किसके लिए उत्तरदायी होते हैं? लोकसभा के लिए उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। अगर मैंने प्रधानमंत्री काट दिया तो प्रधानमंत्री के मंत्रिपरिषद किस पर डिपेंड होगे? तो लोकसभा पर डिपेंडेड रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कहां पर हुई थी? When did the Buddha dead in four eighty three BC? तो वीसी में कब समाप्त हुए थे? कुशीनगर में, ठीक है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में जो है महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? Which gas is used in cigarette lighters? तो सिगरेट लाइटर में प्रोपेन आपकी यूज नहीं होती दोस्तों, यहाँ आपकी आपकी कोई आंसर रहेगा option number C right answer रहेगा, ब्यूटेन का प्रयोग किया जाता है सिगरेट लाइटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? Who is called the factory of protein? जल्दी से बताइए, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अठासी है, प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? यानी पहले भारतीय जिसे ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था कौन थे? जी शंकर कुरूप थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान पुरस्कार पाने वाली प्रथम हिंदी लेखक कौन थे? ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने प्राप्त करने वाले प्रथम हिंदी लेखक, ठीक है, यहाँ पर बात हो रही है हिंदी लेखक कौन थे? कौन थे? सुमित्रानंद पंत। सुमित्रानंद पंत ने आपको दो बुक बतानी है, सुमित्रानंद पंत द्वारा जो बुक, एक से दो बुक जो है जो इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीनयान और महायान किस धर्म के दो भाग हैं? हीनयान और महायान किस धर्म के दो भाग हैं? किस धर्म के हैं? बौद्ध धर्म के दो भाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है? Who autobiography is Wings of Fire? तो विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजरा कप किस खेल से संबंधित है? एजरा कप जो है ये किस खेल से संबंधित है? वाटर पोलो नहीं, पोलो से आपका संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑनकोलॉजी, ऑन्कोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑन्कोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? किसका कैंसर किया जाता है? कैंसर का अध्ययन किया जाता है ऑनको, ठीक है, ऑन को, ऑन को, ठीक है, याद रखें, ऑन को, ऑन को, ऑन किसने करा? कैंसर को ऑन करा, तभी आपका ऑन को ऑन को हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना कब करी गई थी? 25 जनवरी 1950 को करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? Who was the prime minister of the Britain at the time of 87 revolution? तो उस समय प्रधानमंत्री कौन था? लॉर्ड पामरस्टन, ठीक है, लॉर्ड पामरस्टन जो थे ये आपके अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। और भी ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है, पर राइट आंसर रहेगा option number A, Palmerston. Next question है, सिखों के किस गुरु का जन्म जो है पटना बिहार में हुआ था? तो किस गुरु का जन्म जो है पटना बिहार में हुआ था? किसका जन्म हुआ था? तो चलिए आपको ये क्वेश्चन होमवर्क रहेगा, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में किसके बीच हुआ था? तो चौसा का युद्ध जो हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हुआ था, जिसमें जीता कौन था? शेरशाह सूरी आपका जीता था और हुमायूं की हार हुई थी, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। रामानुजन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? अगर आपने नाम ध्यान से सुना होगा, रामानुजन जो थे क्या थे? एक प्रकार के गणित के बहुत ही विज्ञानी थे, इसी से रिलेटेड आपका इनका अवार्ड दिया जाता है, यानी गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज अधिनियम किस सूची की भाषा है? तो पंचायती राज एक्ट जो है ये किस सूची में आता है? राज्य सूची में आता है। लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य शामिल है? क्वेश्चन नंबर आठ आपका आपके सामने है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य आपके, ठीक है, मौलिक अधिकारों की बात आ रही है, मौलिक कर्तव्य किस आर्टिकल में आते हैं? इक्यावन ए में आते हैं, यानी आर्टिकल इक्यावन ए के अंतर्गत आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्वेश्चन है, पंचमढ़ी किस राज्य में स्थित है? पंचमढ़ी किस राज्य में स्थित है? In which state is Pachmarhi located? तो कहां पर स्थित है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, मध्य प्रदेश में स्थित है पंचमढ़ी। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग कहां पर किया था? यानी सबसे पहली बार महात्मा गांधी द्वारा जो है सत्याग्रह कहां किया गया था? तो इनका पहले जो सत्याग्रह हुआ था कहां पर हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। उसके बाद जो है इन्होंने भारत में सत्याग्रह यानी आंदोलन शुरू करा था। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, गांधी जी द्वारा भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग 1917 में कहां किया गया था? अगर आपको इनमें से डेट याद होगी, खेड़ा आंदोलन कब हुआ था, चंपारण आंदोलन कब हुआ था, असहयोग आंदोलन कब हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था, तो याद होगा महात्मा गांधी द्वारा जो पहला सत्याग्रह करा गया था 1917 में, कौन सा? चंपारण आंदोलन सबसे पहला महात्मा गांधी द्वारा किया गया सत्याग्रह था, जो कि कहां पर हुआ था? चंपारण बिहार में किया गया था। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? जो एथलीट फुट डिसीजेस होती है ये किसके द्वारा आपकी फैलती है? जल्दी से राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी कवक किसका राइट आंसर रहेगा, कवक द्वारा ये फैलती है एथलीट फुट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीदरलैंड देश का राष्ट्रीय खेल क्या है? What is the national symbol, ठीक है, यहां सिंबल भी आप समझ सकते हो, एम्बल्स भी समझ सकते हो ऑफ नीदरलैंड। तो नीदरलैंड का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? क्या है राष्ट्रीय चिन्ह? ऑप्शन नंबर ए शेर जो है किसका राष्ट्रीय चिन्ह है नीदरलैंड का, यानी टाइगर जो है किसका चिन्ह है? आपके नीदरलैंड का राष्ट्रीय चिन्ह है। चलिए आपको बताना है वाटर लिली जो है, ठीक है, वाटर लिली किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी तना इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, सात है, dreams for my father, dreams from my father नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book dreams from my father? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये बुक लिखी गई थी आपके अमेरिका के प्रेसिडेंट द्वारा, जिनका नाम क्या था? बराक ओबामा। बराक ओबामा द्वारा जो ये बुक लिखी गई थी dreams from my father. Question number आठ है, दिल्ली में कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने शुरू किया था? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट कह सकते हैं, हाल ही इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछा गया था कि निर्माण किसने पूरा करवाया था। अगर पूछे शुरू किसने करवाया था, कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण शुरू करवाया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को किसने पूरा करवाया था, या फिर पूछ लेता है कि कुतुब मीनार को किसने पूरा करवाया था, किसने पूरा करवाया था? इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, मसाई जनजाति कहाँ निवास करती है? Where does the Maasai tribute life? या आप मसाई जनजाति आपकी कहाँ पर पाई जाती है? ये मुख्य रूप से दो देशों में पाई जाती है। दो देशों का नाम क्या है? केन्या और तंजानिया। केन्या और तंजानिया देश में जो है मसाई जनजाति पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, sugar bowl of the world, जिसे हम चीनी का कटोरा कहते हैं, sugar bowl of the world किसे कहा जाता है? विश्व में किसे चीनी का कटोरा कहा जाता है? वैसे तो हमारे उत्तर प्रदेश को कहा जाता है, ठीक है, भारत में उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है, पर विश्व में पूछे शुगर ऑफ द वर्ल्ड, चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? क्यूबा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही आंसर रहेगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, भारतीय नामक समय, भारत नामक समय, ठीक है, भारतीय नामक समय आधारित है। Indian standard time is based on, तो ये आपका कहां पर लिया गया है? ठीक है, चलिए आपको लोकेशन बतानी है किस स्थान से लिया गया है और ये कौन से दिशांतर से पूर्वी दिशांतर तक लिया गया है। ये आपका वासी पॉइंट पांच डिग्री पूर्वी दिशांतर लिया गया है, ठीक है, वासी पॉइंट पांच पूर्वी दिशांतर से लिया गया है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, जो कि कितने आगे है? साढ़े पांच घंटे आगे है। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है, इंडियन स्टेट टाइम और ग्रीनविच टाइम में कितना का अंतर है? जो आपका इंडियन स्टेट टाइम और ग्रीन मीन टाइम्स है, ठीक है, ग्रीन मीन टाइम्स आपका इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जिसे हम I S T कहते हैं, और ग्रीन विच, ठीक है, ग्रीन विच मीन्स टाइम है, उसके बीच कितने घंटों का अंतर है आपके? साढ़े पांच घंटों का अंतर है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनो, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? What is the local name of Mohenjodaro? तो मोहनजोदड़ो को किसके नाम से जाना जाता है? मृतकों का टीला भी कहा जाता है मोहनजोदड़ो को। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? अब याद रखें, सारनाथ में महात्मा बुद्ध द्वारा जो है पहला उपदेश दिया गया था, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन। धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रवचनों को, जो सबसे पहले जो है सारनाथ में उन्होंने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह है, अजंता की गुफाओं का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? अजंता की गुफाओं का निर्माण जो है किस शासनकाल में हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, गुप्त काल में जो है अजंता की गुफाओं का निर्माण करवाया गया था। चलिए आपके लिए सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताना है अजंता की गुफाएं कौन से राज्य में आपकी स्थित है? भारत के किस राज्य में अजंता की गुफाएं स्थित है? कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डांडिया कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? Dandiya is the famous dance of which of the following, which of the following state? तो डांडिया कहां पर किया जाता है? गुजरात में डांडिया किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, रेगिस्तान में मृग मृक्षिका बनने का क्या कारण होता है? मृग मृक्षिका जो है ये किसके कारण आपकी बनती है? किसके कारण बनती है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा या फिर प्रकीर्णन होगा, ठीक है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण जो है रेगिस्तान में, ठीक है, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हमारे रेगिस्तान में जो है ये किसी भी रेगिस्तान में जो है मृग मृक्षिका बनती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किसके बीच की औसत दूरी खगोलीय एकक, खगोलीय एकक, एकक आपकी ये यूनिट होती है, ए, ठीक है, खगोलीय एकक यानी यूनिट कहलाती है। खगोलीय दूरी इकाई जो होती है किनके बीच हो, कि, किनके बीच की होती है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? खगोलीय दूरी कहा जाता है। फिर से याद रख लें, सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी होती है उसे क्या कहा जाता है? खगोलीय दूरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के सबसे दूरी पर स्थित कौन सा ग्रह है?
Which is the planet is the farthest from the sun? सबसे दूरी पर स्थित ग्रह कौन सा है? सबसे नजदीक आपकी बात करें बुध है, उसके बाद शुक्र, उसके बाद पृथ्वी, और सबसे लास्ट में से आपके आते हैं अरुण और वरुण। तो लास्ट रहेगा ऑप्शन नंबर डी, वरुण आपका सबसे क्या है, दूरी पर स्थित ग्रह है सूर्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों को पकाने या फिर कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी एसिटिलीन इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, मांसपेशियों में किस द्रव के एकत्रित होने पर थकान महसूस होती है? क्वेश्चन आपका मेरे ख्याल से 2020 में पूछा गया था। कौन से एसिड का, ठीक है, हमारे शरीर में इकट्ठा हो जाता है तो हमें थकान महसूस होती है, किसके कारण होती है? लैक्टिक एसिड के कारण ये होता है। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर बीस का राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? What is the study of fruits called? फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायोप्टर किसकी इकाई होती है? Dioptre is the unit of, important question, last year एक नवंबर को यह क्वेश्चन पूछा गया था। डायोप्टर किसकी इकाई होती है? लेंस की क्षमता की इकाई होती है। बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। लेंस की क्षमता को या लेंस की जो यूनिट होती है वो डायोप्टर में मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर 25 है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? Who build the Red Fort of Delhi? Delhi का लाल किला किसके द्वारा बनवाया गया था? शाहजहां द्वारा बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 26 है, उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान को क्या कहा जाता है? जो उत्तरी अमेरिका में शीतोष्ण घास के मैदान पाए जाते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? उन्हें पेरियार घास के, ठीक है, पेरियार घास के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सताईस है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? When is the World Health Day celebrated? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? हर साल सात अप्रैल को। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, डब्ल्यू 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 जिसकी फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड वाइड ट्रेड, माफ करें वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक कौन थे? Who invented the W W W? तो डब्ल्यू डब्ल्यू का आविष्कार किसने किया था? टी टिम वर्नली ने। टिम वर्नली ने जो है डब्ल्यू डब्ल्यू का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायकावाड़ी जल विद्युत परियोजना किस राज्य में अवस्थित है? In which state is the Jayakwadi hydro electric project located? Jayakwadi जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये आपकी महारा-, महाराष्ट्र में कौन सी नदी पर? महाराष्ट्र में गोदावरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु का आंकलन किया जाता है। जो हमारी पृथ्वी है इसकी आयु का आंकलन जो है किसके द्वारा किया जाता है? इसकी एज किसके द्वारा पता लगाई जाती है? इसकी एज पता लगाई जाती है यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा, ठीक है, यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा और कार्बन डेटिंग विधि द्वारा भी जो है पुरानी चीजों की आयु पता की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आशा की धातु किसे कहा जाता है? What is the quality metal of hope? आशा की धातु किसे कहा जाता है?
तो यूरेनियम को आशा की धातु कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए दिया जाता है? जो ऑस्कर पुरस्कार होता है are given to given for the best performance in the field. तो ऑस्कर पुरस्कार किसके क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलिजा जांच किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? जो एलिजा टेस्ट होता है ये किसकी जांच के लिए किया जाता है? तो एलिजा टेस्ट आपके एड्स के जांच के लिए किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? When was the National Human Right Commission establish? राष्ट्रीय मानव अधिकार की स्थापना कब हुई थी? 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? In which state is the Gobi desert located? तो गोबी मरुस्थल जो है ये आपका कहां पर स्थित है? मंगोलिया और चीन में स्थित है। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या रहेगा? मंगोलिया इसका राइट आंसर रहेगा। चीन में इसका थोड़ा सा ही भाग लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? What is the grassland of Australia called? Australia के घास के मैदान को क्या जाता है? डाउन्स कहा जाता है, ठीक है। डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को कहा जाता है और उत्तरी अमेरिका के प्रेरी कहा जाता है। चलिए आपको बताना है घाना जो है कि किस देश के घास के मैदान को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यक्षगान नामक लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए आती है। और यहाँ पर आपका पूछा हुआ है what which state is the folk dance named Yakshagana. तो यक्षगान आपका किससे संबंधित है? कर्नाटक राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अठतीस है, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाना समान होता है? तो माइनस चालीस डिग्री पर समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आया, पंचशील समझौता उन्नीस सौ चौरासी पर हस्ताक्षर किन दो देशों के बीच हुए थे? यानी पूछ रहा है कि पंचशील समझौता जो है ये किन दो देशों के बीच हुआ था? तो किन दो देशों के बीच हुआ था? भारत और किसके बीच? भारत और चीन के बीच जो है उन्नीस सौ चौरावन में पंचशील समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त प्लाज्मा में कितने प्रतिशत भाग लगभग जल होता है? What percentage of the blood plasma is almost water? तो प्लाज्मा जो होता है ये ब्लड का कितने प्रतिशत होता है? जल्दी से ये पचपन प्रतिशत ये ब्लड का होता है, ठीक है, ब्लड का भाग होता है, ठीक है। हंड्रेड प्रतिशत ब्लड है उसमें से पचपन प्रतिशत आपका क्या आएगा? पचपन प्रतिशत आपका प्लाज्मा आएगा। और इस पचपन प्रतिशत में से नाइन्टी प्रतिशत जो होता है आपका क्या होता है? वाटर इसमें पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के ध्रुव पर जाने पर जी का मान डैश होता है। यानी हम पृथ्वी के ध्रुव पर जाएंगे तो जी का मान जो होता है क्या हो जाएगा? बढ़ जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, यानी गेन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? When is the national sports day celebrated? ये क्वेश्चन हाल ही में आपका इसलिए पूछा, पूछ रहा हूँ, ठीक है, सीधी बात से इसलिए पूछ रहा हूँ, उनतीस अगस्त को, ठीक है, उनतीस अगस्त को आपका ध्यानचंद की याद में, ठीक है, मेजर ध्यानचंद की याद में क्या मनाया जाता है, खेल दिवस मनाया जाता है। और जो भारत रत्न, ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया जाता था, उसका नाम बदलकर जो है मेजर ध्यानचंद, ठीक है, मेजर ध्यानचंद भारत रत्न अवार्ड कर दिया गया है। अब इस क्वेश्चन को याद कर ले, क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछेगा, या आप याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा वर्ष 2026 तक लोकसभा की सीटों के पुनर्निर्धारण पर प्रतिबंध लगाया गया है? आपको याद होगा कि 2026 तक जो है लोकसभा की सीटें जो कितनी रहेंगी, 500, माफ करें, हाँ पाँच सौ बावन आपकी रहेंगी, ठीक है। 2026 के बाद जो है इनकी संख्या बढ़कर कितनी हो जाएगी, हो सकता है 1000 से ऊपर हो जाए, ठीक है। तो ये किस संशोधन द्वारा, ठीक है, किस संशोधन द्वारा जो है तय किया गया था कि ये, ठीक है, लोकसभा की सीटें जो होगी 2026 तक जो है दो सौ बावन ही रहेंगी। तो कौन सा संविधान संशोधन था? चौरासीवां संविधान संशोधन था, जो कि कब हुआ था, 2001 में आपका हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी जैन के कौन से तीर्थक थे? महावीर स्वामी जैन धर्म के कौन से तीर्थक थे? तो कौन से तीर्थक थे? चौबीसवें तीर्थक थे कह सकते हैं, और अंतिम तीर्थक थे ये भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेराइन का प्रथम युद्ध 1911 में पृथ्वीराज चौहान ने किसे हराया था? फर्स्ट बैटल हुई थी तेराइन की, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने किसे हराया था? मोहम्मद गोरी को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में किसके मध्य हुआ था? तो पहली वॉर जो हुई थी ग्यारह सौ इक्यानवे में तेराइन की, ये भी आपकी पृथ्वी और किसके बीच हुई थी? गोरी के बीच हुई थी। दूसरी भी आपकी पृथ्वी और गोरी के बीच हुई थी। पहली में कौन जीता? पृथ्वीराज चौहान जीते। दूसरी में कौन जीता? दूसरी में आपका मोहम्मद गोरी जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विडाल टेस्ट किस बीमारी की पहचान के लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट का प्रयोग जो है किसके लिए किया जाता है, यानी कौन सी बीमारी के लिए किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है टाइफाइड के लिए, ठीक है, टाइफाइड के लिए जो है विडाल टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल की परिभाषा गति के किस नियम से मिलती है? जो बल की परिभाषा है ये गति के किस नियम से मिलती है? पहले, दूसरे, तीसरे या इनमें से कोई नहीं। किस नियम से मिलती है? पहले नियम से मिलती है बल की परिभाषा गति के पहले नियम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है, यानी मैनोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? What is the measured by manometer? क्या मापा जाता है? गैसों का दाब जो है मैनोमीटर द्वारा मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर पचास है, ईमेल का जन्मदाता किसे कहा जाता है, यानी ईमेल का आविष्कार किसने करा था? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, रे टॉमलिंसन द्वारा जो है, ठीक है, रे टॉमलिंसन द्वारा जो है ईमेल का आविष्कार किया गया था। तपेदिया या फिर जिसे हम क्षय रोग कहते हैं, जिसे हम ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी भी कहते हैं, उत्पन्न करने वाला जीवाणु यानी बैक्टीरिया कौन सा होता है? कौन से बैक्टीरिया के कारण आपका ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी नामक बीमारी होती है, किसके कारण होती है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, माइकोबैक्टीरियम।
ट्यूबरक्लोसिस। फिर से याद कर लें, माइकोबैक्टीरियम यानी बैक्टीरिया द्वारा होता है तो बैक्टीरियम आ गया। ट्यूबरक्लोसिस किसे कहते हैं? ट्यूबरक्लोसिस टीबी को कहते हैं। तो बस आपको नाम क्या याद रखना है, माइको ही याद रखना है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के कारण टीबी आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षय या फिर टीबी रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which organ is affected by tuberculosis TB disease. तो टीबी के कारण शरीर का कौन सा भाग हमारा प्रभावित होता है? अगर आप ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर आप बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी फेफड़े इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, नारियल का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? जो नारियल होता है, कोकोनट आपका होता है, इसका खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा भ्रूणपोष होता है। भ्रूणपोष नारियल का खाने योग्य भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी का जन्म 540 ईस्वी पूर्व कहां पर हुआ था? महावीर जैन का जन्म जो है, या महावीर याद रखते हैं महावीर स्वामी, या फिर कह सकते हैं महावीर जैन का जन्म जो है 540 बीसी में कहां पर हुआ था? कहां पर हुआ था? बोध गया? ना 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 ना, बोध गया में नहीं होता। कहां पर हुआ था? कुंडल गांव वैशाली में हुआ था। बोध गया किससे संबंधित है? तो बोध गया आपका बौद्ध धर्म से, यानी महात्मा बुद्ध से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पांच है, सोमनाथ मंदिर 1025 में महमूद गजनी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? सोमनाथ मंदिर कब लूटा गया था? 1025 में लूटा गया था, आपको पता है। इसने सत्रह आक्रमण करे थे एक हजार, एक हजार से लेकर एक हजार सत्ताईस तक, आपको यह भी पता होना चाहिए। और महमूद गजनी द्वारा सबसे जो महत्वपूर्ण लूट थी वो कौन थी? सोमनाथ मंदिर था। उस समय गुजरात का शासक कौन था? कौन था गुजरात का शासक? भीमदेव प्रथम थे। राइट आंसर क्या रहेगा? भीमदेव प्रथम जो थे ये गुजरात के शासक थे। सोमनाथ मंदिर जब लूटा गया था मोहम्मद गजनी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत गोविंद के लेखक जयदेव किसके सभा में रहते थे? गीत गोविंद किसके द्वारा लिखी गई थी? गीत गोविंद जो है जयदेव द्वारा लिखी गई थी। और ये किसकी सभा में रहते, यानी किसके शासनकाल में थे? जल्दी से बताइए, किसके शासनकाल में थे? चंद्रगुप्त मौर्य के काल में थे? ना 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 ना, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में नहीं थे, ये थे लक्ष्मण सेन के काल में थे। किसके काल में थे? लक्ष्मण सेन के काल में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मृच्छकटिकम के लेखक कौन है? बुक का नाम आपने सुना होगा मृच्छकटिकम। मृच्छकटिकम के ऑथर कौन थे? Who was the author of the Mrichchhakatikam? Option आपके सामने है। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जो भी दोस्त बता रहे हैं शूद्रक इसका राइट आंसर रहेगा। मृच्छकटिकम किसके द्वारा लिखी गई थी? शूद्रक द्वारा लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, इलायची पहाड़ियां या फिर कार्डेमोम हिल्स कहां पर स्थित है? Where where are the cardamom hills of cardamoms? Cardamom यानी इलायची पहाड़ियों को, या फिर कह सकते हैं इलायची को जो है इंग्लिश में क्या कहते हैं? कार्डेमॉम्स कहते हैं। तो कार्डेमॉम्स हिल्स कहां पर स्थित हैं? ये आपकी पड़ती हैं केरल में। कहां पर पड़ती हैं? केरल में पड़ती हैं। आ, आपको पता होगा इलायची का सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है? केरल करता है। तो केरल इलायची से संबंधित जितने भी क्वेश्चन रहेंगे आपका राइट आंसर क्या रहेगा? केरल इसका राइट आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपने सुना होगा, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, सिक्किम में पड़ता है नाथुला पास। क्वेश्चन नंबर 60 है, निकट दृष्टि दोष जिसे क्या कहा जाता है, मायोपिया भी कहते हैं, के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? Which lens is used to correct myopia? Correct यानी दृष्टि दोष को, निकट दृष्टि दोष को, मायोपिया को ठीक करने के लिए कौन सा लेंस सही होता है? कौन सा लेंस सही होता है? अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर 61 है, दूरदृष्टि दोष जिसे हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं के निवारण के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? हाइपरमेट्रोपिया के लिए जो है कौन से लेंस का प्रयोग किया जाता है? उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। और गाड़ियों के पीछे देखने के लिए भी आपका उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलिए आपके लिए एक, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मानव का नेत्र जो होता है ये कौन से लेंस की भांति कार्य करता है? उत्तल, अवतल, समतल या इनमें से कोई नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर 62 आपके सामने है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जिसे हम वीएचयू कहते हैं की स्थापना 1916 में किसके द्वारा करी गई थी? Who founded the Banaras Hindu Vishwavidyalaya VHU 1960 AD? किसने करी थी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना? पंडित जवाहरलाल नेहरू? ना ना ना। किसने करी थी? मदन पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा जो है किसने करी गई थी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में करी गई थी। फिर से कंफर्म कर लें, पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा जो है 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी। चलिए आपके लिए सिंपल सा क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो है वर्तमान में भारत के किस राज्य में स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1978 का vernacular press act Lord Lytton को किसने रद्द किया था? अब याद रखें 1878 में आपका वर्नाकुलर, ठीक है, वर्नाकुलर एक्ट जो है, ठीक है, वर्नार press act, vernacular press act जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था? ये लॉर्ड लिटन द्वारा शुरू किया गया था। और इसे रद्द जो किसने करा था, इसे रद्द करा था 1878 में लॉर्ड रिपन ने इसे रद्द करा था। फिर से समझा देता हूं, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है ये लॉर्ड लिटन द्वारा शुरू किया गया था और 1878 में इसे लॉर्ड रिपन द्वारा रद्द कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देवदास उपन्यास के लेखक कौन है? Who is the author of the novel Devdas? तो देवदास उपन्यास जो है किसके द्वारा लिखी गई थी? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट कर ले। क्वेश्चन नंबर 65 है, भारत के संविधान सभा का भाग 4 किसके बारे में बताता है? तो भाग 4 जो है यानी पार्ट 5 जो है, माफ करें, पार्ट 4 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ये हमें किसके बारे में बताता है? राज्य के नीति निर्देशों के सिद्धांतों के बारे में बताता है। अब याद रखें भाग 1 जो है संघ और क्षेत्र के उसके क्षेत्र के बारे में बताता है, और भाग 2 जो है ये नागरिकता, नागरिकता के बारे में बताता है, भाग 3 जो है ये मूलभूत अधिकारों के बारे में बताता है, और भाग 4 जो है ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के बारे में हमें बताता है। क्वेश्चन नंबर 66 है, सीके नायडू कप किस खेल से संबंधित है? सिंपल सा क्वेश्चन है, CK Naidu cup is related to which sport? तो किस खेल से संबंधित है?
आपका क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिएंडर पेस का संबंध किस खेल से है? Leander Paes is related to which sport? तो लिएंडर पेस आपके किस खेल से संबंधित है? नाम सुना होगा, टेनिस से आपके व्यक्ति संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाखून, खुर और सिंग किस ऊतक के बने होते हैं? जो नाखून होते हैं, खुर होते हैं, सिंग होते हैं, ये कौन से ऊतक यानी टिश्यू के बने होते हैं? किस किस टिश्यू के बने होते हैं? कैरेटीन ऊतक के बने होते हैं। नाखून हमारे हो गए, खुर किन के होते हैं? खुर आपके जानवरों के होते हैं, सिर जो होते हैं, ठीक है, सिंग जो होते हैं जानवरों के, ये सभी जो होते हैं कैरेटीन ऊतक के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाई टाई नामक रोग किसके कारण होता है? That disease is called it tie tie is caused by, तो किसके द्वारा आपका टाई टाई नामक बीमारी होती है? किसके द्वारा होती है? कैडमियम प्रदूषण के कारण होती है, ठीक है, किसके कारण? कैडमियम के प्रदूषण के कारण होती है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। यहाँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दर्दनाक अस्थि रोग, ठीक है, दर्दनाक अस्थि रोग यानी टाई टाई रोग जो होता है ये हड्डियों का रोग होता है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो दर्दनाक अस्थि रोग टाई टाई का पहला कहां पता चला था? सबसे पहले जो है टाई टाई रोग का पता जो है कहां पर चला था? जापान देश में चला था। और जापान में हाल के ही आपके टोक्यो ओलंपिक हुए थे, माफ करें 2020 के ओलंपिक हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू किस कुल से संबंधित है? आलू जो है ये किस कुल से संबंधित है? जल्दी बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। आलू किस कुल से संबंधित है? सोलेनेसी कुल से संबंधित है। किस कुल से संबंधित है? सोलेनेसी कुल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO की स्थापना कब हुई थी? When was the World Health Organization establish? WHO की स्थापना कहां पर हुई थी? 7 अप्रैल, कब? 7 अप्रैल 1948 को WHO की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा कहां पर स्थित है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनके आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट किसका अयस्क होता है? बॉक्साइट जो होता है ये किसका अयस्क होता है? पारे का ना, एल्यूमिनियम का अयस्क होता है बॉक्साइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण जिसे हम क्या कहते हैं? ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं, इसका रासायनिक नाम क्या होता है? What was the chemical name of bleaching powder? Bleaching powder का रासायनिक नाम क्या होता है? क्या होता है जल्दी से बताइए, क्या होता है ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम? इसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो होता है इसका रासायनिक नाम होता है, इसका सूत्र भी याद रखते हैं, एग्जामिनर पूछता है इसका सूत्र आपके एग्जाम में, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, और इसका सूत्र होता है C A O C L two, bleaching powder का सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर किससे से गुजाकर तैयार किया जाता है? जो ब्लीचिंग पाउडर होता है ये किस प्रक्रिया से गुजाकर जो है इसे तैयार किया जाता है? इसे बुझे हुए चूने, ठीक है, बुझे हुए चूने और किसके साथ करा जाता है? क्लोरीन के साथ, नाइट्रेट के साथ या फिर कैल्शियम के साथ। अगर कैल्शियम ऑप्शन है तो आप गलत बता रहे हैं, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, बुझे चूने पर, ठीक है, बुझे चूने से क्लोरीन गुजाकर जो है ब्लीचिंग पाउडर का क्या किया जाता है? ब्लीचिंग पाउडर तैयार किया जाता है। चलिए दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर कर दो, वीडियो को शेयर तो करना है, ठीक है, वीडियो को जरूर शेयर करना अगर वीडियो आपको पसंद आती है, ठीक है। बाकी आपके सामने है लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा होता है, तो प्योरेस्ट आपके पूछा हुआ, ठीक है, सबसे प्योर क्या पूछा है, सबसे प्योर आयरन आपका पूछा कौन सा होता है, पिटवा लोहा होता है सबसे प्योर आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान किए गए हैं? कौन से आर्टिकल में नागरिकता संबंधित प्रावधान किए गए हैं? आपको बता चुका हूं ये किस भाग के अंदर आते हैं, ये भाग दो के अंदर आते हैं, ठीक है। भाग दो के अंदर जो है किसकी बात करी गई है, नागरिकता की बात करी गई है। तो आपको अनुच्छेद देख रहे हैं एक से चार, तो ये तो भाग एक में आएंगे। फिर आपका अवस्था है पांच से ग्यारह, तो ये भाग दो में आ रहे हैं। भाग तीन में, भाग तीन में को आएंगे बारह से पैंतीस, जो कि हमारे मौलिक अधिकार हैं। छत्तीस से इक्यावन, इसमें नीति निर्देशक तत्व आपके आ जाते हैं। तो राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी, आर्टिकल पांच से ग्यारह में जो है नागरिकता से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुआं जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? धुआंधार जलप्रपात जो है ये आपका किस नदी पर स्थित है? तो किस नदी पर स्थित है? ये आपका नर्मदा नदी पर स्थित है, जो कि कहां पर है, जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? What is the study in osteology? तो किसका अध्ययन किया जाता है? हड्डियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी की मृत्यु कब और कहां पर हुई थी? स्वामी महावीर जैन की मृत्यु जो है कब और कहां पर हुई थी? चार सौ चौसठ, ठीक है, कब? चार सौ चौसठ ईस्वी पूर्व में, कहां पर? पावापुरी, कहां पर? पावापुरी राजगिरी में इनकी मृत्यु हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? रिंग फेंस पॉलिसी, ठीक है, रिंग फेंस पॉलिसी जो है ये किस गवर्नर जनरल से संबंधित थी? तो किससे संबंधित थी? वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित थी सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? यानी जो पेट्रोल की क्वांटिटी होती है, यानी अच्छा है या बुरा है कैसा भी है, इसकी क्वालिटी जो है किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? ऑक्टेन संख्या द्वारा, ठीक है, ऑक्टेन संख्या द्वारा निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? Subroto cup is related to which sport? तो सुब्रतो कप जो है ये किस खेल से संबंधित है? हॉकी? ना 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 ना, हॉकी से संबंधित नहीं है, ये आपका फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? ठीक है, मास्टर ग्रंथि है तो मास्टर कौन सा होता है? ठीक है, जो आपकी सबसे छोटी चीज होगी, ठीक है, सबसे छोटी चीज होगी उसमें आप मास्टर हो जाओगे, ठीक है। तो पीयूष ग्रंथि जो होती है सबसे छोटी ग्रंथि होती है, जो कि मास्टर भी होती है, ठीक है, दिमाग का मास्टर, ठीक है, दिमाग का मास्टर कौन है? पीयूष, ठीक है, दिमाग का मास्टर पीयूष, तो पीयूष ग्रंथि इसका राइट आंसर रह जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खानवा का युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया था? अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, खानवा का युद्ध कब और कब किसके साथ लड़ा गया था? माफ करें, कब और किसके बीच में लड़ा गया था? तो ये तो आपको पता होगा खानवा का युद्ध कब हुआ था, पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा का युद्ध हुआ था। किनके मध्य हुआ था? अब जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है, जल्दी से बताइए खानवा का पंद्रह सौ सत्ताईस में किसके बीच लड़ा गया था? बाबर और राणा सांगा, ठीक है। देखो बाबर कहां पर है? बाबर और राणा सांगा है, यहां भी बाबर और राणा सांगा है, यहां भी बाबर और राणा सांगा है, पर सताइस नहीं है, ये आपका सताइस है, ये सताइस है। अब दो ऑप्शन आपके बन रहे हैं, तो जल्दी से बताइए जीता कौन था, ठीक है, जीता कौन था? बाबर इसमें जीता था, तो राणा सांगा क्या हो गया था? हार गया था। कौन हार गया था? राणा सांगा हार गया था। यानी ऑप्शन नंबर कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा और सबसे विकसित भाग कौन सा होता है? मानव शरीर का सबसे बड़ा और सबसे विकसित भाग कौन सा होता है? परम मस्तिष्क होता है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे सेरेब्रम भी कहते हैं, ठीक है। सेरिबेलम अलग होता है, सेरेब्रम अलग होता है, तो परम मस्तिष्क इसके हिंदी में है, सेरेबेलम इसे इंग्लिश में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बैकाल झील किस देश में स्थित है? ये क्वेश्चन नया डाला हुआ है और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The lake Baikal is located in which country? तो बैकाल झील जो है ये किस देश में स्थित है? तो कहां पर स्थित है? रूस देश में स्थित है, ठीक है। कहां पर? सावेरिया, मेरे ख्याल से सावेरिया कुछ बता रहा था, ये रूस में आपकी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? When was the National Development Council establish? तो जल्दी से बताइए राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी कब? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? जो अशोक के शिलालेख थे उन्हें सबसे पहले कब पढ़ा गया था? अठारह सौ सैंतीस में पढ़ा गया था। किसके द्वारा पढ़ा गया था? जेम्स प्रिंसिपिस, ठीक है, जेम्स प्रिंसिपिस द्वारा पढ़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब की रचना किसने करी थी? यहां से क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन कर देता है कभी कभी। पूछेगा आदि ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब, ठीक है, आदि ग्रंथ को और अन्य किस नाम से जानते हैं? गुरु ग्रंथ साहिब के नाम से जानते हैं। तो आदि ग्रंथ की स्थापना किसने करी थी? तो किसने करी थी? गुरु अर्जुन देव द्वारा जो है आदि ग्रंथ की स्थापना करी गई थी या रचना करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने, यहां पर सही कर लें, ठीक है, किसने 1825 ईस्वी सन में वेदांत कॉलेज की स्थापना करी थी? 1825 में किसके द्वारा जो है, किस व्यक्ति द्वारा वेदांत कॉलेज की स्थापना करी गई थी? किसके द्वारा करी गई थी? राजा राममोहन द्वारा करी गई थी, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बनता है किसके, आपके एग्जाम के लिए। राजा राममोहन रॉय द्वारा जो है 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नया क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष अपनाया गया था? Kyoto protocol was adopted in which year? तो इसे एडॉप्टेड यानी अपनाया कब गया था? जापान द्वारा सबसे पहले इसे अपनाया गया था उन्नीस सौ सतानवे में, और इसे लागू कब किया गया था? 1905 में इसे लागू किया गया था क्योटो प्रोटोकॉल को। याद रखें, जापान द्वारा सबसे पहले इसे अपनाया गया था और 2005 में इसे लागू कर दिया गया था। तो दो क्वेश्चन बन गए, इसे अपनाया कब गया था, अडॉप्टेड कब किया गया था? उन्नीस सौ सतानवे में, और इसे सबसे पहले लागू किया था 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटकाई की पहाड़ियां भारत को किससे अलग करती हैं? पटकाई की पहाड़ियां, जो पटकाई हिल्स हैं, ये भारत को कौन से देश से अलग करती हैं? म्यांमार यानी बर्मा से अलग करती है, ठीक है। ऑप्शन में आपको बर्मा भी देखने को मिल सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना समय का अंतराल हो सकता है? तो मैक्सिमम गैप आपको बताना है, टू सेशन ऑफ पार्लियामेंट। तो संसद के दो सदन होते हैं, उनके बीच जो है कितने माह का गैप होना चाहिए? छह माह का गैप होना चाहिए या छह माह, छह माह का गैप लगभग हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकोरवाट मंदिर कहां पर स्थित है? अंकोरवाट मंदिर कहां पर स्थित है? तो कहां पर स्थित है? कंबोडिया में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? भारत संविधान का कौन सा आर्टिकल जो है ये राष्ट्रपति के द्वारा जो है, ये माफ करें, भारत के राष्ट्रपति पर अध्यादेश जारी करने का आदेश यानी शक्ति हमें प्रदान करता है, ये कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल कौन सा? आर्टिकल 123, यानी आर्टिकल 123 जो है ये हमें परमिशन या फिर अधिकार देता है। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? प्लीहा यानी सप्लीन को जो है आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? Dronacharya award is given which field? तो किस खेल में दिया जाता है? द्रोणाचार्य एक कोच थे, ठीक है, याद रखें द्रोणाचार्य एक गुरु थे, तो ये गुरु को दिए थे नहीं, कोच को दिया जाता है, तो खेल के परीक्षण यानी कोच को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? What is the study of the flowers called it? पुष्पों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? एंथोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट रहेगा, एंथोलॉजी कहा जाता है। लास्ट क्वेश्चन आपका, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने करी थी? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज है किसके द्वारा करी गई थी? अल्मेट द्वारा करी गई थी, अल्टमैन, ठीक है, अल्टमैन द्वारा जो है माइटोकॉन्ड्रिया की खोज करी गई थी। अकबर के दरबार में आने से पहले जो तानसेन थे ये किसकी सेवा में थे, यानी किसके दरबार में? तानसेन जो थे ये अकबर के दरबार में आने से पहले किसके दरबार में थे? राजा रामचंद्र के दरबार में थे। क्वेश्चन नंबर दो है, महान तमिल साहित्य शिल्पाधिकारम के रचयिता कौन है? Who was the author of the great Tamil Silappatikaram? तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी? आपकी इलंगो द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा? इलंगो द्वारा लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर तीन है, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या होता है? What is the main function of the ribosome? तो राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या होता है? प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। क्वेश्चन नंबर चार है, अजंता एवं एलोरा की गुफाएं कहां स्थित हैं? अजंता एवं एलोरा की गुफाएं जो है ये कहां पर स्थित हैं? अजंता एवं एलोरा के लोकेटेड तो कहां पर स्थित है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पांच है, सम्राट अशोक किसका पुत्र था या किनका पुत्र था? सम्राट अशोक तो था, ये किसका सन था? ये आपका बिंदुसार का पुत्र था। तो बिंदुसार किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने करी, उसके बाद उसे किसने संभाला? उसे बिंदुसार ने संभाला। बिंदुसार के बाद जो है महान अशोक ने इसे संभाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एबल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? एबल पुरस्कार is given in which field? Abel पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो मैथमेटिक्स यानी गणित में दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सात है, अकबर ने श्री कलम की उपाधि किसको दी थी? अकबर द्वारा श्री कलम की उपाधि किस व्यक्ति को दी गई थी? Who did the give the title of Shri Kalam, किसे दी गई थी? अब्दुल समद को दी गई थी। अब्दुल समद को जो है श्री कलम की उपाधि दी गई थी। क्वेश्चन नंबर आठ है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थक कौन थे? क्वेश्चन वैसे रिपीटेड है, जैन धर्म के, माफ करिए क्वेश्चन सही कर लें, जैन धर्म के चौबीसवें नहीं तेईसवें तीर्थक कौन थे? दी ट्वेंटी थ्री तीर्थक वाज, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थक कौन थे? पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ जो थे जैन धर्म के कितने तीर्थ थे? तेईसवें तीर्थक थे। और महावीर जैन थे चौबीसवें तीर्थक थे आपके जैन धर्म के। क्वेश्चन नंबर नाइन है, इनमें से क्या अशोक की धम्म नीति और शासन के सिद्धांतों से संबंधित है? इनमें से कौन सा शिलालेख या स्तंभ लेख जो है यह आपका अशोक के धमी नीति, ठीक है, धम्म नीति, माफ करें, धम्म नीति और शासन के सिद्धांतों से संबंधित थे? कौन से लघु शिलालेख? लघु शिलालेख जो थे आपके अशोक के धम्म नीति और शासन से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर दस है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? Where is the Netaji Subhash Chandra Bose international airport located? तो ये आपका कहां पर स्थित है? कोलकाता, इसका राइट आंसर रहेगा, कोलकाता में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्बौद्ध संगति किस नगर में आयोजित की गई थी? जैन, माफ करें, बौद्ध धर्म की जो चौथी संगति थी, ठीक है, नंबर फोर्थ संगति थी, ये कौन से नगर में, किसके काल में हुई थी? कनिष्क के काल में हुई थी। और कौन से स्थान पर हुई थी? कुंडल ग्राम या फिर कुंडल लवन, ठीक है, कुंडल लवन में ये हुई थी। क्वेश्चन नंबर बारह है, किसी राजा का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? Who is the highest law officer of a state? यानी किसी भी राज्य में उच्चतम अधिकारी कौन होता है? महाधिवक्ता होता है, ठीक है, महाधिवक्ता होता है, जिसे सॉलिसिटर जनरल कहते हैं, सॉलिसिटर जनरल इसे कहते हैं, और इसकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा करी जाती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कामायनी के लेखक कौन है? Who is the author of the Kamayani? Kamayani जो थी ये किसके द्वारा लिखी गई थी? जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? महावीर एवं बौद्ध धर्म के कौन तीर्थक गौतम बुद्ध, इन दोनों ने जो है कौन से शासनकाल में उपदेश दिए थे? किसके शासनकाल में दिए थे? बिंबिसार के शासनकाल में उपदेश दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में जाइलम का मुख्य कार्य होता है। पौधों में जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है? जल एवं खनिज लवणों का क्या करना? संवहन करना। जल एवं खनिज लवणों का संवहन करना इसका जाइलम का कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद किस दिल्ली सुल्तान ने बनाई थी? किस दिल्ली के सुल्तान ने जो है अढ़ाई दिन की झोपड़ी का निर्माण करा था? किसने करा था?
फिरोज शाह तुगलक ने करा था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शाहजहां का वास्तविक नाम क्या था? The real name of the Shah Jahan was, तो शाहजहां का वास्तविक नाम क्या था? खुर्रम खान था, ठीक है, क्या नाम था? खुर्रम खान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में फ्लोएम ऊतक का मुख्य कार्य क्या होता है? What is the main function of the phloem tissue in planet? तो पौधों में फ्लोएम ऊतक का मुख्य कार्य क्या होता है? भोजन का वहन करना, ठीक है, भोजन का वहन करना जो होता है फ्लोएम का मुख्य कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालकुर्ली किसके लिए प्रसिद्ध है? Kalgoorlie located in Australia is famous for, तो किसके लिए जाना जाता है? इसे सोना उत्पादन के लिए जाना जाता है ऑस्ट्रेलिया में स्थित कार्ल कुर्ली, काल कुर्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है या फिर किस अनुच्छेद के तहत चलाया जाता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है कौन से आर्टिकल के अंदर लगाया जाता है? अनुच्छेद इकसठ, ठीक है, सभी ऑप्शन सेम है तो माफ करें option number A B C को भी लगा दोगे तो सही आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? होंग हो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? When was the quit India movement started? तो भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बतालीस में स्टार्ट हुआ था। कब? 9 अगस्त उन्नीस सौ बतालीस को स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरा कोयला किसे कहा जाता है? भूरा कोयला किसे कहा जाता है? What is called it brown coal? तो भूरा कोयला कहा जाता है विटामिन कोयले को, विटामिन कोयले को भूरा कोयला कहा जाता है। और याद रखें मुलायम कोयला जो है लिए आपका किसे कहा जाता है? लिग्नाइट को कहा जाता है। लिग्नाइट कोयले को क्या कहा जाता है? मुलायम कोयला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुमुखी लिपि किसने इजाद करी थी? गुरुमुखी लिपि की स्थापना जो है किसके द्वारा करी गई थी? गुरु अंगद द्वारा करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थायी बंदोबस्त को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में किसने लागू किया था? जल्दी से बताइए दोस्तों, स्थायी बंदोबस्त को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में किसके द्वारा करा गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर 26 है, पेंगुइन पक्षी कहां पाए जाते हैं? जो पेंगुइन बर्ड होते हैं ये कहां पर पाए जाते हैं? अंटार्कटिका में पाए जाते हैं, क्योंकि अंटार्कटिका में बहुत ज्यादा ठंड होती है और ठंडे ही स्थानों में, ठीक है, जहां टेम्परेचर माइनस से भी नीचे होता है वहां आपके पेंगुइन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी अग्रेय चट्टान है? इनमें से कौन सी आपकी अग्रेय चट्टान है? तो ऑप्शन नंबर ए और option number B both of इसका राइट आंसर रहेगा। ग्रेनाइट और बसाल्ट जो होती हैं, ग्रेनाइट और बसाल्ट दोनों ही आपकी क्या होती हैं? अगण्य चट्टानें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who is called the Nobel prize of Asia? तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। चलिए आपके लिए सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताना है पहले भारतीय जिसे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था, ये आपके नाम इनको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अंटार्कटिका की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है?
वेंसम मसीफ। वेंसम मसीफ जो है ये अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है। ये एमटी आपका माउंट, ठीक है, क्या होगा, माउंटेन होगा, ठीक है, एमटी एमटी से आपका माउंटेन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य जो है भारत का तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? त्रिपुरा आपका तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? Who was the first Muslim president of Congress कौन थे? मौलाना अब्दुल कलाम आजाद। ना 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 ना, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट नहीं रहेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर रहेगा बदरुद्दीन तैयब। बदरुद्दीन तैयब जो थे कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, मिसिसिपी मिसोरी है। मिसिसिपी मिसोरी is a, तो मिसिसिपी मिसोरी एक प्रकार की क्या है? आपने सीधा नाम सुना होगा मिसिसिपी नदी। तो मिसिसिपी मिसोरी जो है एक प्रकार की रिवर यानी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों से मिलती है? भारत के कौन से राज्य की सीमा जो है कहां से मिलती है? नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है। ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपका ऑप्शन नंबर ए है तो इसका राइट आंसर नहीं रहेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा सिक्किम जो है इससे इसकी सीमा जो है नेपाल, भूटान और तीन देशों के साथ, ठीक है, चीन के साथ लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? भारत का टोटल क्षेत्रफल जो है ये भौगोलिक के यानी विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितना है? दो पॉइंट चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? जो राज्य में महाधिवक्ता होता है इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल द्वारा करी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? यहां पर बात हो रही है धन विधेयक को पारित करने के लिए जो राज्यसभा होती है इसको कितने दिन का समय दिया जाता है? दस दिन का समय दिया जाता है? ना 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 ना, दस दिन का नहीं, चौदह दिन का समय दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? Which Mughal empire is called it Zinda Pir? तो किससे जो है जिंदा पीर कहा जाता है? तो औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अठतीस है, मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? Who was the last ruler of Mughal dynasty? तो कौन था? बहादुर शाह जफर द्वितीय। बहादुर शाह जफर द्वितीय जो था ये मुगल वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा पर पुर्तगालियों ने कब कब्जा किया था? गोवा पर पुर्तगालियों द्वारा कब कब्जा करा गया था? पंद्रह सौ दस ईस्वी में करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कुल कितनी यूनियन टेरिटोरियल माफ करें टेरिटोरियल प्रदेश हैं, यानी कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? Union territorial state in India. तो टोटल कितने हैं? सात, ना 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 ना, सात ही टोटल जो है केंद्र शासित देश यानी यूटी स्टेट कितनी है? आठ आपकी वर्तमान में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान किया गया है? किस आर्टिकल के अंदर जो है निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है? कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 120, ना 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 120 नहीं रहेगा, आर्टिकल 124 में जो है निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णा नदी पर कौन सी नदी, कौन सी नदी परियोजना है? जो आपकी कृष्णा नदी है, ऑप्शन में कौन सा परियोजना जो है ये कृष्णा नदी पर बनाया गया है? तो राइट आंसर रहेगा नागा अर्जुन सागर बांध जो है ये कृष्णा नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी और कहां पर स्थित है? विक्टोरिया जलप्रपात जो है ये कौन से नदी और कौन से देश में स्थित है? ये आपका कहां पर स्थित है? अफ्रीका में स्थित है। कौन सी नदी पर? जैम्बेजी, जैम्बेजी नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 44 है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? उत्कृष्ट गैस, ठीक है, कौन सी नोबल गैस का प्रयोग जो है किसके लिए किया जाता है? कैंसर के उपचार के लिए किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? रेडोन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तलचर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र कहां स्थित है? तलचर कोयला क्षेत्र जो है ये भारत की किस राज्य में स्थित है? तो कहां पर स्थित है आपका? ओडिशा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 46 है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम होता है। What is the chemical name of the plaster of Paris? Plaster of Paris का रासायनिक नाम होता है calcium sulphate hydrate. Calcium sulphate hydrate जो होता है, ऑप्शन नंबर 20 का राइट कर लें, calcium sulphate hydrate. Question number 47 है, सबसे तन्य धातु कौन सी है? इनमें से कौन सी धातु जो है सबसे तन्य होती है? सोना जो होता है ये सबसे तन्य धातु आपकी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? Who was the first women prime minister of the world? तो कौन थी? श्रीलंका की श्री सिरिमाओ भंडार नायके। श्रीमाओ भंडार नायके जो थी ये श्रीलंका की सबसे या फिर विश्व की सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेशियम की खोज किसने करी थी? Who discovered potassium? तो पोटेशियम की खोज किसके द्वारा करी गई थी? हम्फ्री डेवी द्वारा करी गई थी। हम्फ्री डेवी द्वारा जो है पोटेशियम की खोज करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परुष्णी किस नदी को प्राचीन नाम है? परुष्णी जो है ये किस नदी का प्राचीन नाम है? Parushni is the ancient name of which river? किस नदी का पुराना नाम है? रावी का पुराना नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कुल कितने महाजनपद थे? प्राचीन भारत में कुल कितने महाजनपद थे? अब बात हो रही है महाजनपद की, ठीक है, महाजनपद इसमें बौद्ध धर्म जैन धर्म कोई ऐड नहीं हो रहा। टोटल कितने महाजन थे प्राचीन भारत में? कितने थे? 16 जनपद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य या फिर चाणक्य किसके प्रधानमंत्री थे? Who prime minister was Kautilya या फिर चाणक्य? तो चाणक्य जो किसके शासनकाल में थे? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमो सेपियंस जो है ये मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। और अब तक दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालविका सरककाई किससे प्रसिद्ध है? मालिका, माफ करें, मालविका सुरकाई इसमें प्रसिद्ध है। तो किसमें प्रसिद्ध है? ये आपकी कुचिपुड़ी में स्थित है, ठीक है। नृत्य पूछा हुआ है, नाम अजीब सा है, ठीक है। मालविका सरकार से कहते हैं, पर इनका रियल नेम जो है यह है मालविका सरकाई जो है ये इनमें से किसमें प्रसिद्ध है? कुचिपुड़ी नृत्य में संबंधित है। वैसे आपको भारतनाट्यम भी देखने को मिल सकता है। चलिए आपको कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन होमवर्क रहेगा कि भारतनाट्यम के अलावा मालविका सरकाई जो है ये किसमें प्रसिद्ध है। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिबुला एवं टिबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? फिबुला एवं टिबिया नामक हड्डी जो है ये कौन से अंग में पाई जाती है? टांग में पाई जाती है। Question number nine nine five six है, कावेरी डेल्टा मैनग्रोव किस राज्य में स्थित है? Kaveri delta mangrove is located in which state of India? तो कहां पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलाडिला छत्तीसगढ़ किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? बेलाडिला स्थान जो है ये छत्तीसगढ़ में स्थित है और इसे किस खनिज के लिए जाना जाता है? लौह खनिज के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नुमालीड नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी किस राज्य में स्थित है? नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी जो है ये कहां पर स्थित है? असम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहां पर स्थित है? शेख सलीम चिश्ती की दरगाह जो है ये कहां पर स्थित है? तो ये आपकी फतेहपुर सिकरी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर साठ, साठ है, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा निर्मित कुतुब उल इस्लाम मस्जिद कहां पर स्थित है? कुतुब उल इस्लाम मस्जिद जो है ये कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा बनाई गई है, ये कहां पर स्थित है? आपकी दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग प्रदेश सरकार से संबंधित है? भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है ये प्रदेश यानी स्टेट गवर्नमेंट से संबंधित है? कौन सा भाग है? तो राइट आंसर रहेगा option number D, part six यानी भाग छह जो है किससे संबंधित है? केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बादीपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है ये कहां पर स्थित है? तो ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत का कौन से उपराष्ट्रपति अपने कार्यकाल के दौरान दिवंगत हुए थे यानी इनकी मृत्यु हुई थी? Which vice president of India dead in office? तो कौन हुए थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु हुई थी कार्यकाल के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैयद वंश की स्थापना कौन थे? सैयद वंश की स्थापना जो है किसके द्वारा करी गई थी? Who was the founder of the Sayyid dynasty? तो सैयद वंश की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? खिजर खान द्वारा करी गई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एड्स वायरस है, तो एड्स वायरस जो होता है ये एक प्रकार का क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए आपका जो होता है क्या होता है? एड्स आपका होता है, ठीक है, याद रखते हैं बस आरएनए होता है वो कि जो भी आपका सिंगल स्ट्रैंडेड का ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? मुगल सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक कौन था? तो राइट आंसर रहेगा मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह जो था अंतिम मुगल शासक था, जो कि किस पर बैठा था? मयूर सिंहासन पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव किसके अंतर्गत आते हैं? मानव जो है किसके अंतर्गत आते हैं? सर्वभक्षी के अंतर्गत आते हैं। याद रखें मानव जो है ये सर्वभक्षी के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? Razia Sultan was the daughter of whom, तो किसकी पुत्री थी? इल्तुत, माफ करें कुतुबुद्दीन, माफ करें इल्तुतमिश की पुत्री थी। कुतुबुद्दीन ऐबक बता रहा हूं, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो माफ करें इल्तुतमिश की पुत्री थी रजिया सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा कहां पर स्थित है? हुमायूं का मकबरा कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय नहीं नहीं हाईकोर्ट की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? उच्च न्यायालय में पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? लीला सेठ थी, जो कि कहां पर बनी थी? हिमाचल प्रदेश, हमारे हिमाचल प्रदेश में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which is the longest river in Asia? तो एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगसी नदी, जो कि कितनी लंबाई है? 6300 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन कब किया गया था? राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन कब किया गया था? 1961 में करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? बाघ की गुफाएं जो हैं ये कौन से राज्य में स्थित हैं? तो ये आपकी मध्य प्रदेश में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 75 है, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ स्थित है? एलिफेंटा की गुफाएं जो है ये कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है? मुंबई यानी महाराष्ट्र में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 76 है, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्याग पत्र दे दिया? वह कौन सा प्रधानमंत्री था जिसने संसद सत्र में उपस्थित यानी बिना पहुंचे ही अपना त्याग पत्र सौंप दिया था? कौन थे? चौधरी चरण सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का में क्या बदलाव आएगा? अगर हम बहुत सी ऊंचाई पर चले जाएंगे तो हमारे शरीर की आरबीसी जो होती हैं उनमें क्या हो जाएगा? कमी आएगी, वृद्धि हो जाएगी, आकार बड़ा हो जाएगा, आकार छोटा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? संख्याओं की कमी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ मिलती हैं? भागीरथी और अलकनंदा दोनों नदियां जो है कौन से संगम पर आपकी गंगा से मिलती हैं? देवप्रयाग में मिलती हैं। कहां पर? देवप्रयाग में मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो कौन है हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी?
नाम चाबरवा, नाम चाबरवा, नाम चाबरवा जो है ये हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है और माउंट एवरेस्ट जो है ये हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sea of the tranquillity, sea of the tranquillity, tranquillity कहाँ स्थित है? सी ऑफ the tranquillity कहाँ पर स्थित है ये आपकी? तो ये आपकी चंद्रमा पर स्थित है, या फिर चंद्रमा को कह सकते हैं, ठीक है, चंद्रमा के किसी भाग को जो है सी ऑफ the tranquillity कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च रक्तचाप होता है, हाई ब्लड प्रेशर is, माफ करें, blood pressure is high in the, तो ब्लड प्रेशर जो होता है ये आपका कहां पर हाई होता है? ये आपका धमनियों में हाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of the Lodi dynasty? Lodi वंश की स्थापना किसने करी थी? बहलोल लोधी ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में स्थित है? कलिंग युद्ध के बारे में अशोक ने कौन से शिलालेख में लिखवाया था? तो कौन सा शिलालेख था? इसका तेरहवां शिलालेख में बताया गया था। दाढ़ी बनाने वाला दर्पण होता है, दाढ़ी बनाने वाला दर्पण कौन सा होता है? अवतल लेंस यानी कन्वेक्स लेंस आपका होता है, माफ करें कन्वेव लेंस आपका होता है। हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? What is the colour of black box in a aeroplane? तो एरोप्लेन यानी हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? नारंगी होता है। पाइका किस राज्य की पारंपरिक लोक नृत्य है? पाइका जो है किस राज्य का पारंपरिक लोक नृत्य है? Paika is the traditional folk dance of which state? तो कहां का नृत्य है? झारखंड का नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम जो है इससे हम क्या मेजर कर सकते हैं? क्या मेजर कर सकते हैं? तरंग दैर्ध्य जो है किसके द्वारा मापी जाती है? एंगस्ट्रम द्वारा मापी जाती है। इस तरह ठीक है, इसके ए होता है और इसके ऊपर एक बिंदु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत आईएमएफ का सदस्य कब बना था? भारत जो है आईएमएफ का सदस्य जो है कब बना था? तो कब बना था? 1945 में सदस्य बना था। चलिए आपको सीधा बताना है आईएमएफ की फुल फॉर्म क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमान किस देश की राजधानी है? Amman is the capital of which country? तो किस देश की राजधानी है अमान? जॉर्डन की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री कौन थे? यानी अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी अमर्त्य सेन। और दूसरे व्यक्ति कौन है? अभिजीत बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से? दीपिका कुमारी जो है ये किस खेल से संबंधित है? तीर अंदाजी से संबंधित है, यानी शूटिंग से आपके, माफ करें तीर अंदाजी शूटिंग नहीं होता, ठीक है, वो तो पिस्तौल से होता है, बाकी, बाकी देख लें, ठीक है, तीर अंदाजी से संबंधित है आपकी दीपिका कुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर कौन थे?
जैन धर्म के संस्थापक और पहले तीर्थक कौन थे? ऋषभ देव थे। ऋषभ देव तो ये जैन धर्म के पहले तीर्थक भी थे और साथ में संस्थापना भी इन्होंने जैन धर्म की करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की निम्न परत है। भारत की, माफ करें, वायुमंडल की कौन सी परत जो होती है उसे निम्न परत कहा जाता है? किसे कहा जाता है? क्षोभमंडल को निम्न परत कहा जाता है वायुमंडल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year was the All India Radio step startup? तो ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई थी 1936 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइफ डिवाइस पुस्तक के लेखक कौन है? Life device book was written by, तो किसके द्वारा लिखी गई थी? श्री अरविंदो द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तीन बीघा पट्टी जो भारत द्वारा बांग्लादेश को दिया हिस्सा था, तीन बीघा पट्टी जो है ये भारत द्वारा बांग्लादेश को दिया गया था, कुछ हिस्सा था, ये कौन से राज्य का हिस्सा था? वेस्ट बंगाल यानी बांग्लादेश का हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? जो थर्मामीटर होता है इसका आविष्कार किसके द्वारा करा गया था? फारेनहाइट द्वारा इसका आविष्कार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक तत्व है? इनमें से कौन सा आपका एक तत्व है? तो हीरा जो होता है एक प्रकार का आपका क्या होता है? तत्व होता है, यानी एलिमेंट होता है। लास्ट क्वेश्चन हमारा 100 मैराथन की क्लास की जो सीरीज है वो खत्म हो चुकी है। हड़प्पा सभ्यता किस युग से संबंधित है? हड़प्पा सभ्यता जो है ये कौन से युग से संबंधित है? कांस्य युग से संबंधित है।